सब्सक्राइब कीजिए Rajdhani educational group Pachkodia YouTube channel को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल ऐप भी।
जय हिंद, जय राजधानी। कैसे हैं आप सभी? मैं हेमंत कुमार सिंह, आप सभी का biology मेंटर, एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। आज का लेक्चर है, आज हम पढ़ने वाले हैं what is the basic difference between the cartilaginous fish and the bony fish. ठीक है, उपास्थि मीन और अस्थि मीन के बीच में क्या जो है डिफरेंस होता है, क्या अंतर होता है, मैं इस लेक्चर में ये बताऊंगा। ठीक है, लेकिन उससे पहले फ्यू सेकेंड्स के लिए मैं आपको ये बता दूं कि हमने प्रीवियस लेक्चर में क्या स्टडी किया था। मैंने प्रीवियस लेक्चर में पीसीज सुपर क्लास को क्या कर दिया था, स्टार्ट कर दिया था। ठीक है, और इस पीसीज सुपर क्लास की अगर स्टूडेंट हम बात करते हैं तो मैंने आपको इसके कुछ एक जनरल कैरेक्टर्स के बारे में बताया था, साथ साथ जो कुछ एक अभिलाषी गुणधर्म होते हैं उसके बारे में मैंने आपको इस पर्टिकुलर टॉपिक में प्रीवियस लेक्चर में बता दिया था। ठीक है, उसी टॉपिक को आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं। और आज का हमारा टॉपिक क्या है, आज हम पढ़ने वाले हैं कि आखिर और कौन कौन से कैरेक्टर्स होते हैं पीसीज सुपर क्लास में, मतलब फिशेज में, ठीक है, मछलियों में। और ये जो दो प्रकार की जो फिशेज होते हैं, मतलब अस्थि मीन और उपास्थि मीन, इन दोनों के बीच में बेसिक डिफरेंस क्या होता है, ठीक है, ये देखते हैं। और साथ साथ आज के लेक्चर में ही मैं इसके जनरल कैरेक्टर्स को डिस्कस करने के बाद हम 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हैं वो क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। मैं अगेन प्रीवियस फाइलम जो हम स्टडी कर चुके हैं, मतलब हमने जो है हेमिकॉर्डेटा तक जो है कंप्लीट स्टडी कर लिया है ऑलरेडी, मतलब नॉन कॉर्डेट का जो भी पर्टिकुलर फाइलम था वन टू इलेवन फाइलम जो होते हैं वो क्या हो चुके हैं, वो फिनिश हो चुके हैं। ठीक है, उसी के ऊपर जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो होते हैं मैंने इस लेक्चर में क्या किया है, इंक्लूड किया है। हम वो 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को भी क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल कुछ एक थ्योरी का पार्ट पीसी सुपर क्लास के बारे में पढ़ते हैं, उसके बाद हम करेंगे क्या, क्वेश्चन को डिस्कस। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को। आज हम पढ़ने वाले हैं इन दोनों के बीच में क्या होता है बेसिक डिफरेंस। ठीक है, और इसके साथ साथ कुछ एक और जनरल कैरेक्टर्स को हम क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि हम जो इन दोनों के बीच में डिफरेंस कर रहे हैं, इन दोनों के बीच में डिफरेंस का हमारा क्राइटेरिया क्या है। ठीक है, हम किस आधार पे, हम किस बेस पे इन दोनों के बीच में क्या कर रहे हैं, डिफरेंस कर रहे हैं, मैं आपको ये बताने वाला हूं। ठीक है, देखिए मैंने कहा अगर यहाँ पे जो फर्स्ट डिफरेंस की बात करें, ये क्या होता है, हम यहाँ पे बात करेंगे कि इसमें जो कॉडल फिन प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, यहाँ पर फर्स्ट डिफरेंस का क्राइटेरिया क्या होगा कि इसमें जो कॉडल फिन्स प्रेजेंट होते हैं, कॉडल फिन्स को आप जानते हैं क्या कहते हैं, इसे कहते हैं बेसिकली टेल फिन। क्या कहते हैं इसको, इसे ही कहा जाता है टेल फिन्स, ठीक है। तो ये टेल फिन्स के बेसिस पे हम इन दोनों के बीच में किस तरह से डिफरेंस कर सकते हैं मैं आपको ये बताऊंगा, ठीक है। और इसके साथ साथ हमारा जो नेक्स्ट पर्टिकुलर बेस होगा इन दोनों के बीच में डिफरेंस का, वो क्या होगा? मैंने कहा वो होगा फेरिंगियल गिल स्लिट। आप जानते हैं कॉर्डेट के एटिपिकल कैरेक्टर, उसके जो अभिलाक्षणिक गुणधर्म होता है उसमें ग्रसनीय क्लोम विदर का पाया जाना, मतलब फेरिंगियल गिल स्लिट का पाया जाना भी क्या होता है, एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होता है, ठीक है। उसी को हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। मैंने कहा caudal fins and tail fins के बाद यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ किसके बारे में, फेरिंगियल गिल स्लिट के बारे में, ठीक है। हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि on the basis of number of the pharyngeal gill slit हम इन दोनों के बीच में जो है किस तरह से जो है डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, इन दोनों के बीच में किस तरह से हम यहाँ पे अंतर जो है वो फाइंड कर सकते हैं, हम वो ये देखेंगे। उसके बाद देखिए इन दोनों ही बेसिक क्राइटेरिया और डिफरेंस के क्राइटेरिया के बाद हम यहाँ पे देखेंगे इनमें जो एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो भी एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर कहने का मतलब जो भी यहाँ पे उत्सर्जन के लिए जो भी संरचनाएं हमें यहाँ पे देखने को मिलेगी तो उन एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर के बेसिस पे हम ये देखेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद यहाँ पे लास्ट जो होगा, ठीक है, लास्ट पर्टिकुलर जो टॉपिक होगा हमारा डिस्कशन का इन दोनों के बीच में डिफरेंस का, वो क्या होगा, मैं आपको यहाँ पे एक्सोस्केलेटन के बारे में बताऊंगा। किसके बारे में, इसके हम अंतः कंकाल के बारे में एक्सोस्केलेटन की बात करेंगे और फिर क्या करेंगे, इन दोनों के बीच में डिफरेंस करेंगे, ठीक है। देखिए कॉडल फिन्स को हम क्या कहते हैं, टेल फिन्स कहते हैं। मतलब यहाँ पे हम फिन्स मतलब क्या होता है, मतलब इनमें जो पखने पाए जाते हैं, ठीक है। और कॉडल टर्म का मीनिंग क्या होता है, कॉडल टर्म का मीनिंग होता है पुच्छीय प्रकार के पखने। क्या होता है, मैंने यहाँ पे लिख दिया, इसे हम कह सकते हैं पुच्छीय पखने। क्या कह सकते हैं इसे, इसे हमने कह दिया पुच्छीय पखने, ठीक है। अब ये जो फेरिंगियल गिल स्लिट होते हैं इसे क्या कहते हैं, आप जानते हैं इसे ग्रसनीय क्लोम विदर कहते हैं। क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है ग्रसनीय क्लोम विदर। क्या कहते हैं, ग्रसनीय क्लोम विदर कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए इसके बाद, इसके बाद जो है हम कुछ एक उत्सर्जी स्ट्रक्चर को भी क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। देखिए हमने कहा यहाँ पर ले रहे हैं हम क्या, यहाँ पे कुछ एक उत्सर्जी संरचना की बात करें, किसकी बात करें, अगर हम यहाँ पे उत्सर्जी संरचना की बात करें तो हम किस बेसिस पे करेंगे। और लास्ट जो मैंने लिया है, क्या लिया है, ये एक्सोस्केलेटन का मीनिंग क्या होता है, इसका मीनिंग होता है अंतः कंकाल। क्या होता है, अंतः कंकाल होता है, ठीक है। हम इन चारों के आधार पर क्या करते हैं, वन बाय वन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम वेरी फर्स्ट जो है डिफरेंस का क्राइटेरिया लेने वाले हैं वो क्या है, देखिए हम लेने वाले हैं ए, ठीक है, कि इनमें पाए जाने वाले कॉडल फिन के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। देखिए अगर इनमें पाए जाने वाले कॉडल फिन्स के आधार पर इनके बीच में डिफरेंस की बात करें तो देखिए मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में जब फिन्स के बारे में जो है कुछ एक बेसिक बातें आपको बता रहा था, वहाँ पर मैंने आपको क्या बताया था, वहाँ पर मैंने आपको ये बताया था कि बेसिकली अगर हम फिन्स की बात करते हैं तो ये एकल प्रकार के भी हो सकते हैं, मतलब ये जो है अयुग्मित प्रकार के भी हो सकते हैं, अनपेयर्ड हो सकते हैं, साथ साथ ये पेयर्ड हो सकते हैं, ठीक है। अब ये जो अयुग्मित प्रकार के जो पखने हुआ करते थे उसको मैंने डॉर्सल, वेंट्रल और कॉडल में डिवाइड कर दिया था। और अगर हम स्पेशली कॉडल और टेल फिन की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या कहा जाता है, आप जानते हैं कि इसको भी हम टू कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। इसको हम टू कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। एक जो फिन होता है इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है सिमेट्रिकल फिन। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं सिमेट्रिकल फिन्स कहते हैं, ठीक है। और एक जो फिन होता है इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है एसिमेट्रिकल फिन। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है एसिमेट्रिकल फिन्स, ठीक है। हम यहाँ पे बस ये बात करेंगे कि अगर यहाँ पे कार्टिलेजिनियस फिश की बात करें और बॉनी फिश की बात करें तो आखिर क्या बेसिक डिफरेंस होता है, ठीक है। देखिए सिमेट्रिकल और यहाँ पे एसिमेट्रिकल फिन्स जो होते हैं इसकी बात करें तो सिमेट्रिकल फिन्स जो होते हैं इसी को क्या कहा जाता है, मैंने कहा इसी को ही कहा जाता है सममित प्रकार के पखने। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं सममित प्रकार के जो पखने होते हैं इसे क्या कहते हैं, सममित पखने कहते हैं, ठीक है। और असममित पखने की बात करें तो इसे क्या कहेंगे, एसिमेट्रिकल कहेंगे, ठीक है। लेकिन आप ये जानते हैं कि सिमेट्रिकल के लिए ही एक वर्ड हम यूज करते हैं, इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है होमोसेरकल। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है होमोसेरकल। और ये जो एसिमेट्रिकल होता है इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है स्टूडेंट हेटेरोसेरकल। क्या कहते हैं इसे? हेटेरोसेरकल कहते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब हम यहाँ पे ये डिस्कस कर लेते हैं कि ये जो सिमेट्रिकल और एसिमेट्रिकल होता है इनके बीच में मैंने ये जो बोला है कि आखिर ये सिमेट्रिकल, सममित या होमोसेरकल प्रकार के जो फिन्स होते हैं वो किस में मिलेंगे, तो यहाँ पे कहा जाता है कि ये बॉनी फिश में मिलेंगे। किस में मिलेंगे? मैंने कहा ये जो है हमें बॉनी फिश में दिखाई देते हैं, या फिर जो अस्थिमीन की अगर बात करें तो अस्थिमीन में किस प्रकार के यहाँ पे फिन्स मिलते हैं, किस प्रकार के कॉडल फिन मिलते हैं, मैंने कहा यहाँ पर सममित प्रकार के मिलते हैं, ठीक है। और सममित प्रकार के फिन्स में मैंने आपको क्या बताया था, ठीक है, इसको एक डायग्राम समझने की कोशिश करते हैं। सपोज मैंने यहाँ पर क्या किया, किसी भी पर्टिकुलर फिश को लिया और इसके बारे में हम बेसिक में भी क्या कर चुके हैं, स्टडी कर चुके हैं। मैंने कहा यहाँ पर देखिए, मैंने कहा ये जो मैंने फिन लिया है ये क्या है, सिमेट्रिकल फिन होता है। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि ये दोनों ही पर्टिकुलर पार्ट की बात करते हैं तो ये दोनों ही पार्ट क्या है, मैंने कहा ये दोनों ही जो पार्ट होते हैं वो बेसिकली क्या होते हैं, मैंने कहा सिमेट्रिकल होते हैं। इनके साइज को देखें तो वो बिल्कुल एक जैसे दिखाई देते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर हम किसकी बात करें, हेटेरो सर्कल की बात करते हैं, तो इस पर्टिकुलर ये जो असममित प्रकार के फिन्स होते हैं इसमें कौन सा एग्जाम्पल आएगा, मैंने कहा यहाँ पर जो एग्जाम्पल आता है ये क्या होता है, मैंने कहा ये होता है कार्टिलिजिनस फिश। क्या होता है, मैंने कहा ये जो कार्टिलिजिनस फिश होता है, ठीक है, इसमें हम लेते हैं किसको, मैंने कहा असमित प्रकार के फिन्स जो होते हैं, कॉडल प्रकार के जो फिन होते हैं वो अगर असमित है तो ये उपास्थि मीन में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और अस्थि मीन में हमेशा क्या होते हैं, समित प्रकार के। यहाँ पर भी हम एग्जाम्पल देखें, पहले हम ये डिस्कस कर लें इसको क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है उपास्थि मीन। क्या कहते हैं इसे, इसे उपास्थि मीन कहते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर अगर हम एग्जाम्पल को डिस्कस करें, ठीक है, या फिर एक डायग्राम के थ्रू इसको समझने की कोशिश करें, हम यहाँ पे डायग्राम की बात करते हैं। देखिए यहाँ पे हमने क्या किया, सपोज मैंने एक इसके टेल पार्ट को रिप्रेजेंट करता हुआ एक डायग्राम बनाया, ठीक है। मैंने कहा यहाँ पर हम देखेंगे कि आखिर ये असमित किस प्रकार से होते हैं। देखिए मैंने कहा इस प्रकार के जो अगर यहाँ पे कॉडल फिन आपको दिखाई दे, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इन दोनों में ही कितना डिफरेंस नजर आ रहा है, ठीक है। ये देखिए मैंने कहा यहाँ पर इन दोनों के जो साइज़ हैं वो बिल्कुल भी सिमिलर नहीं है, एक जैसे नहीं होते हैं, और इसे क्या कहते हैं, मैंने कहा इसे कहा जाता है उपास्थि मीन, जिसमें यहाँ पे असमित प्रकार के कॉडल फिन क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। डायग्राम इन सभी कंसेप्ट के बेसिस पे हमने यहाँ पे कॉडल फिन के बेसिस पे कैसे हम डिफरेंस कर सकते हैं इसके बारे में देखा। अब मैं बताता हूँ हम अब पढ़ने वाले हैं किसके बारे में। यहाँ पे स्पेशली ये जो आप देख रहे हैं सेकेंड पॉइंट जो हमारा है क्या है, ये है फेरिंगियल गिल स्लिट, ठीक है। यहाँ पे हम फेरिंगियल गिल स्लिट के बारे में पढ़ने वाले हैं कि इसके बेसिस पे हम यहाँ पे दोनों प्रकार के फिश जो होते हैं, मतलब कार्टिलेजिनियस फिश और बॉनी फिश, कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। पहले हम ये बात करें कि ये जो फेरिंगियल गिल स्लिट होता है आखिर ये किस पर्टिकुलर प्रोसेस के लिए, किस प्रक्रिया के लिए पाए जाने वाले स्ट्रक्चर होते हैं। तो मैंने आपको बता दिया कि ये जो है श्वसन के लिए पाए जाते हैं। किसके लिए, मैंने कहा श्वसन के लिए, मतलब ये जो है रेस्पायरेशन के लिए पाए जाने वाले क्या होते हैं, स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम इसके नंबर की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे, यहाँ पे हम इसके नंबर की बात करेंगे। नंबर के बेसिस पे हम ये देखेंगे नंबर क्या है। मैंने कहा यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पे संख्या की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर इसके नंबर्स के बेसिस पे इन दोनों के बीच में अगर हम डिफरेंस की बात करें तो क्या कहा जाता है कि अगर इनका नंबर क्या हो, मैंने कहा अगर ये फाइव पेयर्स हो, कितने हो, मैंने कहा ये फाइव पेयर्स हो, और हो सकता है ये कितने हो सकते हैं, मैंने कहा ये फोर पेयर्स भी हो सकते हैं, ठीक है। अब देखिए अगर मैंने कहा ये अगर पांच जोड़ी होते हैं या फिर ये फाइव पेयर्स होते हैं, तो फाइव पेयर्स जो होते हैं basically five pairs pharyngeal gill slit किस में पाया जाता है, ठीक है। मैंने फेरिंगियल गिल स्लिट के नंबर के आधार पर मैंने कहा हो सकता है कि एक फिश में फाइव पेयर होगा, एक फिश में क्या होगा, फोर पेयर होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये जो फाइव पेयर मतलब पांच जोड़ी प्रकार के जो फेरिंगियल गिल स्लिट श्वसन के लिए पाए जाते हैं वो किस प्रकार के फिश में मिलते हैं, मैंने कहा ये कार्टिलिजिनियस फिश में मिलते हैं। किसमें, मैंने कहा ये जो है हमें कार्टिलिजिनियस फिश में मिलते हैं, ठीक है। और अगर हम किस फिश की बात करें, अगर हम यहाँ पे बॉनी फिश में पाए जाने वाले फेरिंगियल गिल स्लिट की बात करते हैं तो यहाँ पर मैंने कहा ये जो फोर पेयर्स जो होते हैं फेरिंगियल गिल स्लिट किसमें पाए जाएंगे, मैंने कहा ये बॉनी फिश में पाए जाएंगे, ठीक है। हमने ये देखा, लेकिन यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट कंसेप्ट क्या है, मैंने आपको एक यहाँ पे ही देखते हैं, एक नोट पॉइंट देखते हैं। देखिए यहाँ पर क्या होता है कि अगर हम फेरिंगल गिल स्लिट की बात करें ना, तो ये ग्रसनीय क्लोम विदर जो हैं एक स्पेशल टाइप के स्ट्रक्चर, एक विशेष प्रकार के संरचना से कवर्ड होते हैं, ढके हुए होते हैं, ठीक है। और उस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, देखिए मैंने कहा ये जो फेरिंगल गिल स्लिट्स होते हैं, ठीक है, इसे मैंने शॉर्टकट लिख दिया कि सपोज ये मान लिया मैंने किया क्या है, ये मैंने कहा ये फेरिंगल गिल स्लिट है, और ये जो फेरिंगल गिल स्लिट होता है वो कवर्ड किससे होता है, ठीक है, ये ढके हुए किससे होते हैं, मैंने कहा ये बेसिकली कवर्ड किससे होते हैं, it is generally covered by operculum. किससे होते हैं, मैंने कहा ये ऑपरकुलम से कवर्ड होते हैं। और ऑपरकुलम को हिंदी में क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है गिल ढापन। क्या कहते हैं इसे, इसे हम कहते हैं गिल ढापन, ठीक है। तो ये जो ऑपरकुलम होता है जिससे ये फेरिंगल गिल स्लिट क्या होता है, मैंने कहा ये जो है फेरिंगल गिल स्लिट कवर्ड होता है, मतलब ये क्या होते हैं, ढके हुए होते हैं। तो बेसिकली ये जो ऑपरकुलम होता है हम देखेंगे किसमें प्रेजेंट होगा और किसमें एब्सेंट होगा, ठीक है। अब देखिए ये जो गिल ढापन होते हैं, गिल ढापन मतलब किसका, आ, किसको ढकने वाले स्ट्रक्चर को कहेंगे, मैंने गिल्स को, मतलब यहाँ पे क्लोम को ढकने वाले, फेरिंगल गिल स्लिट को ढकने वाले स्ट्रक्चर को ऑपरकुलम कहते हैं, ठीक है। अब ये ऑपरकुलम देखिए किसमें प्रेजेंट होता है और किसमें एब्सेंट होता है, हम इसकी बात करते हैं। देखिए यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करें किसकी, कार्टिलेजिनस फिश की बात करते हैं, तो ये जो कार्टिलेजिनस फिश होते हैं इसमें जो ऑपरकुलम होता है वो क्या होता है, मैंने कहा यहाँ पे जो ऑपरकुलम होता है वो एब्सेंट होता है, मतलब इनके जो फेरिंगल गिल स्लिट होते हैं वे अनकवर्ड होते हैं, ढके हुए नहीं होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर किसकी बात करें, यहाँ पे अगर हम बॉनी फिश की बात करते हैं स्टूडेंट, तो बॉनी फिश जो होता है यहाँ पर जो ऑपरकुलम की बात करें तो ये जो ऑपरकुलम होगा वो क्या ढका हुआ होगा, मैंने कहा यहाँ पे ऑफकोर्स यहाँ पे जो ऑपरकुलम प्रेजेंट है इसीलिए फेरिंगल गिल स्लिट जो है इस गिल ढापन से क्या होता है, ढके हुए होते हैं। तो मैंने कहा यहाँ पर क्या होता है, ये प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो अगर ऑपरकुलम यहाँ पे कार्टिलेजिनस फिश में आप देख रहे हैं यहाँ पे एब्सेंट है, लेकिन ऑपरकुलम प्रेजेंट किसमें, मैंने कहा यहाँ पे बॉनी फिश में क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। हमने नंबर ऑफ फेरिंगल गिल स्लिट के बेसिस पे भी इन दोनों के बीच में डिफरेंस की बात की। अगर यहाँ पे फाइव पेयर्स यहाँ पे नंबर की बात करते हैं तो कितना होता है, मैंने कहा यहाँ पे किसमें होगा, ये उपास उपास्थि मीन जो होते हैं उसमें फाइव पेयर्स जो है फेरिंगल गिल स्लिट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अगर फोर पेयर फेरिंगल गिल स्लिट की बात करें तो किसमें होते हैं, मैंने कहा ये बॉनी फिश में होते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पे दो आधार लिया, एक तो फेरिंगल गिल स्लिट की संख्या और इसके साथ साथ क्या ये ऑपरकुलम से कवर कब होते हैं और कवर कब नहीं होते हैं, इन दोनों ही एग्जाम्पल के बारे में हमने क्या किया, डिस्कस किया, ठीक है। अब देखिए इसके बाद हम डिस्कस करने वाले हैं किसके बारे में, एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर के बारे में। देखिए यहीं पर ही हम डिस्कस कर लेते हैं कि यहाँ पे देखिए मैंने इसका जो लास्ट बेस लिया है, मतलब इस डिस्कशन का, वो क्या है, एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर है, ठीक है। देखिए हम यहाँ पे बात करने वाले हैं एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है। अगर यहाँ पे एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर के बेसिस पे, मतलब उत्सर्जन के लिए पाए जाने वाले जो भी स्ट्रक्चर होते हैं स्टूडेंट, इसके बेसिस पे बात करते हैं। देखिए मैंने कहा अगर सपोज यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल हम कार्टिलेजिनियस फिश की बात करें, किसकी, हम यहाँ पे बात कर रहे हैं उत्सर्जित संरचना किसके लिए, मैंने कहा किस प्रकार के फिश के लिए, आप यहाँ पे देख रहे हैं लिखा हुआ है कार्टिलेजिनियस फिश के लिए, मतलब उपास्थि मीन के लिए। उपास्थि मीन के लिए जो उत्सर्जित संरचना होती है उसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है क्लोएका। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है क्लोएका। क्लोएका को हिंदी में क्या कहते हैं, क्लोएका के बारे में हम इससे पहले भी स्टडी कर चुके हैं जब हमने आपको एस के हेलमिन्थीस फाइलम बताया था और हमने डिफरेंस देखा था मेल एस्केरिस और फीमेल एस्केरिस के बीच में, ठीक है। अब देखिए तो मैंने आपको वहां पे बताया था कि जो मेल एस्केरिस है उस पर क्लोएका प्रेजेंट होता है, पीनियल सिटी वाले पार्ट को मैंने जूम इन भी किया था, माइक्रोस्कोप से स्टडी करके उसका क्या व्यू दिखाया जाता है ये भी बताया था आपको। फिर मैंने देखिए यहाँ पे कहा कि अगर हम कार्टिलेजिनियस फिश की बात करें तो मैंने कहा ये जो है इसमें क्लोएका होता है, जिसे क्या कहते हैं, इसे इसे अवस्कर द्वार कहा जाता है। कौन सा द्वार, मैंने कहा अवस्कर द्वार कहा जाता है। लेकिन यहाँ पे अगर एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर की बात करते हैं किसके लिए, यहाँ पे देखिए अगर यहाँ पे हम किसकी बात करें, बॉनी फिश की बात करते हैं, ठीक है। तो ये जो बॉनी फिश होता है ना, मैंने कहा बॉनी फिश, बॉनी फिश के लिए जो उत्सर्जित संरचना है वो हम किसे कंसिडर करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर हम कंसिडर करते हैं जो यहाँ पे बेसिकली स्ट्रक्चर होता है, ये क्या होता है, मैंने कहा यहाँ पे होता है एनस। क्या होता है यहाँ पे, मैंने कहा यहाँ होता है एनस। एनस को क्या कहते हैं, एनस को कहा जाता है गुदा मार्ग। क्या कहेंगे हम इसको, कहेंगे गुदा मार्ग कहेंगे, ठीक है। अब देखिए मैंने यहाँ पे जो स्ट्रक्चर आपको बताए हैं वो दो स्पेशल टाइप के स्ट्रक्चर हैं। आपने देखा कि जब भी हम बात करेंगे क्लोएका की तो it will present in cartilaginous fish, ठीक है। जब हम बात करेंगे एनस या गुदा मार्ग की तो it will present in bony fish, ठीक है। तो ये दो प्रकार के एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर के बारे में आपने देखा। लेकिन यहाँ पर देखिए एक नोट पॉइंट मैं आपको प्रोवाइड करने वाला हूँ। देखिए ये क्या है कि स्पेशली अगर हम किसकी बात करें, स्पेशली हम अगर यहाँ पे कार्टिलेजिनियस फिश की बात करें, किसकी बात करें, अगर यहाँ पे कार्टिलेजिनियस फिश की बात करते हैं स्टूडेंट, तो कार्टिलेजिनियस फिश में क्या होगा मैं आपको ये बता दूं। यहाँ पे कार्टिलेजिनियस फिश जो होता है इसमें क्लोएका के पास में एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है और इस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, देखिए इस स्ट्रक्चर को कहा जाता है बेसिकली क्या, मैंने कहा इसको कहा जाता है क्लेस्पर। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है क्लेस्पर, ठीक है। और ये जो क्लेस्पर है वो एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो किसके पास प्रेजेंट होता है, मैंने कहा क्लोएका के पास जो है कार्टिलेजिनियस फिश में क्लेस्पर जैसा कुछ स्ट्रक्चर दिखाई देता है। और इस क्लेस्पर को क्या कहेंगे, मैंने कहा यहाँ पर जो क्लेस्पर होता है ये किसमें हेल्प करता है, It will help in, ये किसमें सहायता करेगा? मैंने कहा ये जो है रिप्रोडक्शन में हेल्प करता है। किसमें? मैंने कहा ये जो है रिप्रोडक्शन में, मतलब ये जनन के प्रक्रिया में क्या करता है स्टूडेंट? मैंने कहा ये जनन के प्रक्रिया में हेल्प करता है, ठीक है। आपने इतने सारे पॉइंट देखे, इन सभी पॉइंट के बेसिस पे हमने कार्टिलेजिनियस फिश और बॉनी फिश के बीच में क्या डिफरेंस होता है इसके बारे में देखे, ठीक है। करते हैं अगर यहाँ पे किसकी बात करें, एक्सोस्केलेटन की बात करते हैं, ठीक है। यहीं पर ही डिस्कस कर लेते हैं एक्सो एक्सोस्केलेटन के बारे में भी। मैंने कहा यहाँ पर ऐसा क्यों है कि कार्टिलेजिनियस फिश जो है उसको हम कहते हैं उपास्थिमीन, या इसको कहते हैं कार्टिलेजिनियस फिश, या फिर बॉनी फिश को बॉनी फिश क्यों कहते हैं, अस्थिमीन क्यों कहते हैं, तो इसका आधार क्या होता है मैं आपको यहीं पे ही बता देता हूँ। देखिए मैंने कहा अगर हम यहाँ पे अंतः कंकाल की बात करें या फिर एक्सोस्केलेटन की बात करें, ठीक है, तो ये जो इसका जो अंतः कंकाल होता है वो किस किस से बना हो सकता है? मैंने कहा हो सकता है कि अंतः कंकाल किससे बना हो, मैंने कहा उपास्थि से बना हो। किससे बना हो? मैंने कहा अगर अंतः कंकाल उपास्थि से बना हो, और हो सकता है कि ये अंतः कंकाल किससे बने हो सकते हैं, मैंने कहा अस्थि से भी बने हो सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे उपास्थि से भी बने हो सकते हैं और अस्थि से भी बने हो सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जब हम बात करें कि अगर अंतः कंकाल, यहाँ पे जो अंतः कंकाल होता है वो किससे बना होता है, मैंने कहा अगर ये उपास्थि से बना होता है, उपास्थि को हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं कार्टिलेज। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है कार्टिलेज। कार्टिलेज जो है वो कोमल प्रकार के स्ट्रक्चर होते हैं, जबकि अगर बोन्स की बात करते हैं जिसे अस्थि कहते हैं, ये क्या होते हैं, हार्ड, मतलब बहुत कठोर प्रकार की संरचना होती है। इनिशियल स्टेज में किसी भी पर्टिकुलर जीव में जब उसका भ्रूणीय परिवर्तन होने के बाद की बात कर रहा हूं, तो वो कार्टिलेज स्टेज होता है, जो आगे वेस्क में मतलब एडल्ट में चेंज होकर के बॉन में क्या हो जाते हैं, मॉडिफाई हो जाते हैं, रूपांतरित हो जाते हैं, ठीक है। अब देखिए मैंने यहाँ पर आपको बताया कि ये जो अगर उपास्थि जो है, अगर यहाँ पे अंतः कंकाल जो है अगर किससे बना हो, अगर उपास्थि से बना हो तो हम इसे क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे कार्टिलेजिनियस फिश। क्या कहेंगे, इसे कहा जाएगा कार्टिलेजिनियस फिश, ठीक है। और यहाँ पे अगर अंतः कंकाल यहाँ पे किससे बने होते हैं, अस्थि से बने होते हैं, तो इसे हम क्या कहेंगे बताएं आप मुझे, इसे हम कहेंगे बॉनी फिश। क्या कहेंगे इसे, इसे हम कहेंगे बॉनी फिश, ठीक है। हमने यहाँ पे दोनों ही स्पेशल केस के बारे में वन बाय वन क्या कर चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं। एक और बार मैं इन सभी चीज़ों को वन मोर टाइम रिवाइज करने वाला हूं, इसके बाद हम फर्दर स्टडी करेंगे। देखिए मैंने आपको क्या बोला, हमने यहाँ पे some basic differences between the cartilaginous fish and the bony fish क्या किया, कंसिडर किया। मैंने बताया कि on the basis of caudal fin ये जो है सिमेट्रिकल भी हो सकते हैं, एसिमेट्रिकल भी हो सकते हैं। अगर सिमेट्रिकल हो तो दोनों ही आपको दिख रहा है ये दोनों ही सिरे जो है कॉडल फिन के क्या होते हैं, मैंने कहा ये एक जैसे दिखाई देते हैं, इसे हम होमोसेक्रल भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, मैंने कहा इसे होमोसेक्रल भी कह सकते हैं। और ये बॉनी फिश में क्या होता है, प्रेजेंट होता है। अगर एसिमेट्रिकल फिन की बात करते हैं स्टूडेंट, तो एसिमेट्रिकल फिन जो होता है बेसिकली ये कहाँ होगा, मैंने कहा ये उपास्थि मीन में होता है और इसे क्या कहते हैं, इसे हेटेरोसेक्टल भी कहते हैं। इस डायग्राम में आपको देखने को मिल रहा है कि दोनों ही सिरे जो हैं वो एक दूसरे के बिल्कुल भी इक्वल नहीं है, इसलिए क्या कहेंगे इसे उपास्थि मीन कहेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे अगर हम बात करें फेरेंजियल गिल स्लिट की, मतलब ग्रसनीय क्लोम विदर की, तो यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, मैंने कहा यहाँ पे शोषण जो है ये फेरेंजियल गिल स्लिट जो है शोषण के लिए रिस्पॉन्सिबल है। अगर यहाँ पे नंबर्स की बात करते हैं तो अगर ये फाइव पेयर किसमें होते हैं, यहाँ पे कार्टिलेजिनियस फिश में फाइव पेयर होते हैं और बॉनी फिश में कितने होते हैं, मैंने कहा यहाँ पर ये बॉनी फिश में फोर पेयर्स होते हैं। नोट पॉइंट बताया कि ये जो फेरेंजियल गिल स्लिट होते हैं वो कुछ विशेष प्रकार के स्ट्रक्चर से ढके होते हैं, इसे क्या कहते हैं, इसे ऑपरकुलम कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, इसे ऑपरकुलम कहा जाता है, ठीक है। और ये जो ऑपरकुलम होते हैं इसे गिल ढापन कहते हैं। बेसिकली इसकी बात करें तो मैंने कहा कहाँ प्रेजेंट होगा कहाँ एब्सेंट होगा, कार्टिलेजिनियस फिश में ऑपरकुलम नहीं पाया जाएगा, ठीक है। अब देखिए मैंने कहा उसका जो फेरेंजियल गिल स्लिट होता है, उसका जो ग्रसनीय क्लोम विदर होते हैं वो ऐसे ही अनकवर्ड होते हैं, ढके हुए नहीं होते हैं, किसमें, उपास्थि मीन में। लेकिन हम अगर अस्थि मीन की बात करते हैं तो वहां पे ऑपरकुलम प्रेजेंट है, ठीक है। अब देखिए मैंने इसी बेस पे आपको नेक्स्ट जो हमारा क्राइटेरिया था वो क्या था, वो था एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर, मतलब उत्सर्जी संरचना। उत्सर्जी संरचना अगर यहाँ पे क्लोएका है तो क्लोएका किसमें होगा, कार्टिलेजिनस फिश में। अगर एनस है तो किसमें होगा, मैंने कहा बॉनी फिश में। अब देखिए ये क्लोएका के पास ही एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, इस स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, मैंने कहा इसको क्लेस्पर कहते हैं। और ये जो क्लेस्पर होता है वो हेल्प किसमें करेगा, मैंने कहा ये रिप्रोडक्शन में क्या करेगा, हेल्प करेगा, किसमें, ये जनन में हेल्प करता है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर एक्सोस्केलेटन की बात करते हैं तो अंतःकंकाल अस्थि का भी बना हुआ है, उपास्थि का भी बना हुआ है, ठीक है। अगर ये उपास्थि का बना होता है तो हम कहेंगे इसे कार्टिलेजिनियस फिश, और अगर अस्थि का बना होता है तो क्या कहेंगे इसे, बॉनी फिश कहेंगे, ठीक है। इन सभी कैरेक्टर्स को स्टडी करने के साथ यहाँ पे हम क्या स्टडी करने वाले हैं, कुछ एक और कैरेक्टर, जनरल कैरेक्टर जो होते हैं जिसे हमें पढ़ना है, हम ये देखने वाले हैं, ठीक है। देखिए अब मैं आपको क्या बताऊंगा कि यहाँ पे जो अगर फिश की बात करते हैं तो फिश में क्या प्रेजेंट होता है, मैंने कहा एक विशेष प्रकार के लिए बैलेंसिंग स्ट्रक्चर जो होता है वो प्रेजेंट होता है, ठीक है। अब ये बैलेंसिंग स्ट्रक्चर जो होता है क्या होता है मैं आपको ये बता दूं। मैंने कहा यहाँ पे संतुलक संरचना के बारे में बात करने वाले हैं, तो मैंने कहा फिश में जो है बैलेंसिंग स्ट्रक्चर क्या होते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिख दिया कि यहाँ पे लिख रहे हैं कि अगर हम किसकी बात करें स्टूडेंट, अगर हम यहाँ पे बैलेंसिंग स्ट्रक्चर की बात करें, किसकी, यहाँ पे अगर हम यहाँ पे बैलेंसिंग स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो ये जो बैलेंसिंग स्ट्रक्चर होता है वो यहाँ पर क्या होता है, इसे कहते हैं रियो रिसेप्टर। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है रियो रिसेप्टर। क्या कहते हैं, रियो रिसेप्टर कहते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर यहाँ पे रियो रिसेप्टर बोला है, इसी रियो रिसेप्टर को और क्या कहते हैं, इसी को ही क्या कहा जाता है, हम यहाँ पे एन न करके यहाँ पे और लिखते हैं, ठीक है। यहाँ पे इसी रियो रिसेप्टर को क्या कहते हैं, इसी को कहा जाता है यहाँ पे न्यूरोमास्ट ऑर्गन। क्या कहते हैं, मैंने इसी को बोला है न्यूरोमास्ट ऑर्गन भी कहते हैं। न्यूरोमास्ट ऑर्गन के साथ साथ इसको जो है और क्या कह सकते हैं, इसी को कहा जाता है लेटरल लाइन सेंस ऑर्गन। क्या कहते हैं? ये कहते हैं लेटरल लाइन सेंस ऑर्गन कहते हैं, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेटरल लाइन सेंस ऑर्गन जो है फिशेस में जनरली प्रेजेंट होते हैं, और ये वो स्ट्रक्चर है जो इनके बॉडी को क्या करते हैं, बैलेंस करने में, मतलब उनको संतुलन प्रदान करने में क्या करते हैं, रेस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। देखिए अगर मैंने कहा यहाँ पे पार्श्वीय जो रेखा और सेंस ऑर्गन को क्या कहेंगे, संवेदी अंग कहेंगे, ठीक है। पार्श्वीय रेखीय संवेदी अंग होता है, या फिर क्या होता है यहाँ पे न्यूरोमास्ट ऑर्गन होता है, या फिर इसे ही क्या कहते हैं, रियो रिसेप्टर कहते हैं, जो कि इसमें संतुलन के लिए प्रेजेंट होते हैं। किसके लिए? मैंने कहा ये जो है बैलेंसिंग के लिए या फिर बैलेंस के लिए पाए जाने वाले क्या होते हैं, स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। अब देखिए इतने सारे पॉइंट को डिस्कस करने के बाद हम यहाँ पे एक और स्पेशल पॉइंट डिस्कस करते हैं, ये भी इसी का ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। इन सभी पॉइंट के बाद हम डिस्कस करते हैं, मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में भी थोड़ा बहुत बताया था किसके बारे में, मैंने आपको कहा था कि फिश में क्या प्रेजेंट होता है, फिश में जो है यहाँ पे स्विम ब्लेडर प्रेजेंट होता है। क्या होता है? स्विम ब्लेडर प्रेजेंट होता है, और इसी स्विम ब्लेडर को क्या कहते हैं, इसी को कहा जाता है एयर ब्लेडर। क्या कहते हैं, इसे ही कहा जाता है एयर ब्लेडर भी इसको कहते हैं, या तो हमने बोला इसे स्विम ब्लेडर, ठीक है, या फिर इसे हम कह रहे हैं क्या, एयर ब्लेडर। अब ये जो एयर ब्लेडर यहाँ पे प्रेजेंट है, ठीक है, हम इसकी बात करें तो ये जो एयर ब्लेडर होता है ये हेल्प किस में करेगा। देखिए ये हेल्प मतलब ये सहायता किस में करता है, मैंने कहा ये तैरने में मतलब स्विमिंग में क्या करेगा, हेल्प करेगा, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा बहुत पॉइंट जो है मैंने आपको बताया था प्रीवियस लेक्चर में भी। मैंने कहा ये तैरने में क्या करेगा, स्विमिंग में हेल्प करेगा। स्विमिंग के साथ साथ ये कहाँ और किस पर्टिकुलर प्रोसेस में हेल्प करेगा, ये स्विम ब्लेडर। तो मैंने कहा यहाँ पर ये समटाइम रेस्पायरेशन में भी क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। किसमें, मैंने कहा ये रेस्पायरेशन मतलब श्वसन में भी क्या करेंगे, हेल्प करेंगे। तो यहाँ पे श्वसन में भी सहायक है ये, साथ साथ यहाँ पर कभी कभी गमन में भी क्या करते हैं, सहायता करते हैं, ठीक है। लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि ये जो स्विम ब्लेडर होता है किसमें प्रेजेंट होते हैं और किसमें एब्सेंट होते हैं, हम ये देख लेते हैं। देखिए मैंने कहा यहाँ पर अगर यहाँ पे कार्टिलिजिनियस फिश की बात करें, ठीक है, कार्टिलिजिनियस फिश की बात करें तो कार्टिलिजिनियस फिश में क्या बताया था मैंने आपको कि कार्टिलिजिनियस फिश जो होता है ना उसमें ये जो स्विम ब्लेडर होते हैं वो क्या होते हैं, मैंने कहा ये एब्सेंट होते हैं, ठीक है। इसीलिए उपास्थि मीन को जल के सतह पर अपने बॉडी को बैलेंस करने के लिए हमेशा क्या होता है, हमेशा उनको अपने पखने को हिलाना पड़ता है तैरने के लिए, स्विमिंग के लिए। क्यों? क्योंकि उसमें क्या नहीं है, उसमें एयर ब्लेडर नहीं होता है, ठीक है। अब देखिए मैंने कहा अगर हम इसी पर्टिकुलर पॉइंट में हम पढ़ेंगे किसके लिए, अगर हम यहाँ पे बॉनी फिश के लिए पढ़ेंगे, किसके लिए, अगर यहाँ पे बॉनी फिश की बात करें तो बॉनी फिश जो होता है स्टूडेंट बेसिकली इसमें क्या कहते हैं, यहाँ पर कहेंगे कि यहाँ पे क्या प्रेजेंट होगा, मैंने कहा यहाँ पर एयर ब्लेडर प्रेजेंट होता है, ठीक है। और एयर ब्लेडर प्रेजेंट होता है इसीलिए ये जो है बहुत ही स्मूथली जो है मूवमेंट कर पाते हैं जल के सतह पे, वाटर के सरफेस पे। लेकिन यहाँ पर यह भी कहा जाता है इसमें पाया जाने वाला जो एयर ब्लेडर होता है, स्विम ब्लेडर होता है, वो क्या करते हैं, मैंने कहा वो बेसिकली आर्किमिडीज के सिद्धांत के अनुसार इनके बॉडी को उत्प्लावक बल प्रदान करते हैं, ठीक है। उत्प्लावक बल प्रदान करने का काम किसका है? मैंने कहा इसी एयर ब्लेडर का है। और किसमें? क्योंकि ये बॉनी फिश में प्रेजेंट होते हैं तो ये अस्थि मीन में ही क्या करेंगे, ये फोर्स प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। इन सभी पॉइंट को डिस्कस करने के बाद यहाँ पर देखिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ये क्या है कि इसी स्विम ब्लेडर में क्या प्रेजेंट होता है। देखिए ये हमारा स्टार पॉइंट है, ठीक है। इसी स्विम ब्लेडर में एक विशेष प्रकार का यौगिक प्रेजेंट होता है। क्या होता है? एक विशेष प्रकार का यौगिक प्रेजेंट होता है। इस यौगिक को क्या कहते हैं? इस यौगिक को कहते हैं इसिन ग्लास। क्या कहते हैं? मैंने कहा इस यौगिक को जो है इसिन ग्लास कहते हैं। और ये जो इसिन ग्लास होता है इसका यूज क्या है? मैंने कहा यहाँ पर एक स्पेशल टाइप का कंपाउंड प्रेजेंट होता है किसमें? इस एयर ब्लेडर में। लेकिन इस इसिन ग्लास का जो है अगर हम यूज की बात करते हैं कि इसका यूज क्या है, इसका उपयोग क्या है, आखिर ये किस काम में आता है। तो देखिए ये जो इसिन ग्लास होता है स्टूडेंट बेसिकली ये किस काम में आएगा? मैंने कहा ये खिलौने जो है उसको निर्माण में, मतलब टॉयज जो है ना, टॉयज मतलब खिलौने के निर्माण में भी इसको काम में लिया जाता है, इस प्रकार के यौगिक को खिलौने के निर्माण में, ठीक है, टॉयज को मैन्युफैक्चर करने के लिए। साथ साथ मैंने कहा अगर हम किसकी बात करें, वाइन की बात करें, शराब की बात करें, ठीक है, तो वाइन के प्यूरिफिकेशन में मतलब उसके शुद्धिकरण में क्या करते हैं, इसी यौगिक को यूज किया जाता है। कौन सा होता है? जो कि यहाँ पे मछलियों के एयर ब्लेडर में प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो मैंने कहा इसके जो है बेसिकली शुद्धिकरण या फिर हम इसे कहते हैं क्या, इसे कहा जाता है प्यूरिफिकेशन। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है प्यूरिफिकेशन। तो प्यूरिफिकेशन में भी क्या करते हैं, इसको हम यूज में लेते हैं, ठीक है। इन सभी पॉइंट के साथ यहाँ पे हमने क्या किया, ये देखा कि बैलेंसिंग स्ट्रक्चर क्या होता है, है ना, और साथ साथ हमने देखा कि स्विम ब्लेडर के बारे में कौन कौन से पॉइंट हमें क्या करना है, स्टडी करना है। स्विमिंग में हेल्प करता है, रेस्पिरेशन में हेल्प करता है, एक विशेष प्रकार का यौगिक के बारे में बताया, उसके यूज के बारे में बताया। और कार्टिलेजिनस फिश में ये जो ब्लेडर होते हैं वो क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं, और प्रेजेंट किसमें होते हैं, बॉनी फिश में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पे इस पिसीज के लिए, पिसीज सुपर क्लास के लिए जो भी एग्जाम्पल्स वगैरह थे, जो भी मेन कैरेक्टर हमें डिस्कस करना था, उसे तो हमने क्या कर लिया है, डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे सीधे हम स्टार्ट करने वाले हैं इसके जो भी जनरल कैरेक्टर्स और बचे हुए हैं, जैसे कि हम लाइफ प्रोसेसेस की बात करेंगे, डाइजेशन कैसे होता है, इसमें रेस्पिरेशन कैसे होगा, ठीक है, हम इन सभी चीज़ों के बारे में देखेंगे। और साथ साथ मैं आपको इन दोनों ही प्रकार के अस्थि मीन और उपास्थि मीन के एग्जाम्पल्स भी बताऊँगा, ठीक है। तो ये हम स्टडी करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। लेकिन अभी जो हम स्टार्ट करने वाले हैं वो क्या है, अब मैं आपको प्रीवियस जितने भी फाइलम थे नॉन कॉर्डेटा के, ठीक है, उसके बारे में आपको बताने वाला हूं। और हम यहाँ पे क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। मैंने आपके लिए 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं चूज किए हैं। आपको बिल्कुल जो है कंसंट्रेट होकर के, बिल्कुल ध्यान लगा करके क्या करना है, सारे आंसर्स को क्या करने हैं, पिक करने, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस का। तो देखते हैं हमारे पास जो है जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो कौन सा है, ठीक है। ये देखिए मैंने कहा अगर हम फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें, आपके पास दिखाई दे रहा है वेरी फर्स्ट क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया ये क्या है, ये बता रहा है, पूछ रहा है कि Balanoglossus is commonly known as, क्या है क्वेश्चन है कि बेलेनोग्लोसस जो है उसको सामान्य रूप से क्या कहा जाता है। आपके पास चार ऑप्शन है, ठीक है। चार ऑप्शन कौन से हैं? फर्स्ट ऑप्शन है एडी वॉर्म, ठीक है। सेकंड ऑप्शन है क्या इसे एकॉन वॉर्म कहते हैं, या फिर थर्ड ऑप्शन है सैंड वॉर्म, और फोर्थ ऑप्शन क्या है पिकॉक वॉर्म, ठीक है। चार ऑप्शन आपके पास हैं, जल्द से जल्द आप मुझे बताएं कि कौन सा आंसर जो है आपके अकॉर्डिंग क्या लगता है, सही लगता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे आपके पास जो चार ऑप्शन है वो कौन कौन से हैं, मैं वापस बता दूं। चार ऑप्शन यहाँ पे है, एडी वॉर्म के बारे में बोल रहा है, सैंड वॉर्म के बारे में बोल रहा है, एकॉन वॉर्म के बारे में बोल रहा है और पिकॉक वॉर्म के बारे में बोल रहा है। सीधा सा इसका स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने अपने आंसर जो है लेफ्ट कर दिए होंगे। अब सीधे हम डिस्कस करते हैं इसके आंसर की तरफ। देखिए पहले हमें ये डिसाइड करना होता है, अगर कोई स्पीसीज, कोई अगर प्रजाति के बारे में दे दे, हम पहले ये डिसाइड करते हैं कि आखिर ये किस फाइलम से बिलोंग करता है, ठीक है। हम ये देखते हैं कि बेलेनोग्लोसस जो है वो किस फाइलम से, आप जानते हैं कि बेलेनोग्लोसस जो हैं वो क्या होते हैं, ये हेमिकॉर्डेटा में आते हैं। किसमें आते हैं? ये हेमिकॉर्डेटा में आते हैं, ठीक है। और हेमिकॉर्डेटा में अगर ये आते हैं, ठीक है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसी को जो भी मेंबर हेमिकॉर्डेटा में आते हैं इसको एक और नाम दिया जाता है, इसे क्या कहते हैं, इसे हम बेसिकली कहते हैं टंग वॉर्म। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं टंग वॉर्म कहते हैं, जो कि बिलकारी प्रकृति के होते हैं, बोरोविंग नेचर के होते हैं, बिल बना करके रहना पसंद करते हैं, ठीक है। और वो जो है वो इस बिल से क्या होते हैं, क्या होता है कि अपने जो हेड वाला पार्ट होता है, सबसे ऊपर वाला जो अग्रस्थ भाग होता है, उसको बाहर निकालते रहते हैं, ठीक है। और इसी स्वभाव को दर्शाने के लिए जो है यहाँ पे इसको टंग वर्म कहा जाता है। लेकिन क्वेश्चन क्या है कि बेलेनोग्लोसस जो है इनमें से चार ऑप्शन में से टंग वर्म तो है नहीं, लेकिन अगर आपको याद हो टंग वर्म के साथ साथ मैंने बेलेनोग्लोसस को और क्या कहा था, मैंने इसे कहा था एकॉर्न वर्म। क्या कहा था मैंने इसे कहा था, इसे ही क्या कहते हैं, इसे ही हम एकॉर्न वर्म भी कहते हैं, ठीक है। अब देखिए हमने यहाँ पे बेलेनोग्लोसस के अलावा एक और एग्जाम्पल डिस्कस किया था, वो सेकोग्लोसस था, ठीक है। मैंने हेमिकॉर्डा फाइलम में ही इस एग्जाम्पल के बारे में बताया था, ठीक है। और यहाँ पर देखिए आपको क्या मालूम चला, हमने यहाँ पे टू क्लासेस भी डिस्कस किए थे, ठीक है। हेमिकॉर्डा में दो, दो क्लासेस कौन कौन से, मैंने एक बताया था आपको एंटेरोनिस्टा के बारे में जिसमें बेलेनोग्लोसस आता है, ठीक है। और साथ साथ मैंने एक और जो क्लास बताया था वो क्या था, टेरोब्रेंकिया, रेब्डोप्लूरा के बारे में आपको बताया था, ठीक है। तो हमने यहाँ पे बेलेनोग्लोसस में देखा कि इसका कॉमनली नेम क्या हो जाएगा, चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन जो है वो सही हो गया। मैंने कहा ये जो सेकेंड ऑप्शन है वही क्या है, एकॉर्न वॉर्म है। तो मतलब यहाँ पे ऑप्शन कौन सा सही हो गया, सेकेंड ऑप्शन, जो कि क्या है, एकॉर्न वॉर्म होता है। बेलेनोग्लोसस का सामान्य नाम क्या है, इसे कहते हैं एकॉर्न वॉर्म, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस-, अ, करने जा रहे हैं, डिस्कस करने जा रहे हैं, ये कौन सा है? मैंने कहा क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर टू कौन सा है, पूछ रहा है आपसे कि tornaria larva is the characteristic of, मतलब ये है कि एक विशेष प्रकार के लार्वा के बारे में आपसे पूछ रहा है जिसे कहते हैं टॉर्नेरिया लार्वा, ठीक है। मतलब टॉर्नेरिया लार्वा जो है वो किस में प्रेजेंट होता है, किसका अभिलाक्षणिक गुणधर्म होता है। चार ऑप्शन है, ठीक है। चार ऑप्शन क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है हेमिकॉर्डेट, सेकंड ऑप्शन है यूरोकॉर्डेट, थर्ड ऑप्शन क्या है सिफेलोकॉर्डेट, और फोर्थ ऑप्शन क्या है वर्टिब्रेट। इन चारों ऑप्शन में से आप जल्द से जल्द मुझे बताएं कि आपको कौन सा ऑप्शन जो है वो सही लग रहा है। मतलब टॉर्नेरिया लार्वा जो है इन चारों पर्टिकुलर जो ग्रुप दिए हुए हैं, जो फाइलम्स दिए हुए हैं या क्लासेस गिवन हैं, उसमें से कौन से पर्टिकुलर फाइलम या क्लास के मेंबर या सब फाइलम के मेंबर में जो है क्या प्रेजेंट होता है, टॉर्नेरिया लार्वा प्रेजेंट होता है। बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, मैंने आपको बता रखा है। जब मैंने आपको किसके बारे में, किस फाइलम के बारे में बताया था, जब मैंने आपको हेमिकॉर्डेटा के बारे में बताया था, इसी हेमिकॉर्डेटा में आपको कहा था कौन सा लार्वा प्रेजेंट होता है। मैंने कहा यहां पर जो है एक लार्वा प्रेजेंट होता है, इसे क्या कहते हैं, इसे टॉर्नेरिया लार्वा कहते हैं, ठीक है। अब देखिए अगर यहाँ पे टॉर्नेरिया लार्वा मतलब लार्वल स्टेज यहाँ पे क्या है, प्रेजेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ये भी बात कर लें कि इसका एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट क्या होगा, भ्रूणीय परिवर्धन एज यूजुअल आप सभी को पता है एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट जो होगा यहाँ पे डायरेक्ट होगा या इनडायरेक्ट होगा, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन ये भी आ जाता कि एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट कैसा होता, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या होता, यहाँ पे इनडायरेक्ट टाइप का होगा। कैसा होगा, इनडायरेक्ट या फिर अप्रत्यक्ष प्रकार का होगा। सिंपल सा क्वेश्चन था, स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन था, बिल्कुल फैक्चुअल क्वेश्चन है ये। सीधे ही आपको डिसाइड करना होता है कि टॉर्नेरिया लार्वा जो है वो किस फाइलम में प्रेजेंट होता है, ठीक है। हमें तो यूरोकॉर्डेट, वर्टिब्रेट और सिफेलोकॉर्डेट के बारे में डिस्कस ही नहीं करना है। क्यों? क्योंकि ये सभी जो होते हैं, यूरोकॉर्डेट जो होते हैं, वर्टिब्रेट्स होते हैं, सिफेलोकॉर्डेट्स होते हैं, ये सारे कॉर्डेटा फाइलम में डिस्कस करते हैं। लेकिन आपको पता है हेमिकॉर्डेटा क्या होता है, it is a connective link between the non chordate and the chordate, ठीक है, जिसमें हमने अभी इससे पहले जो एग्जाम्पल देखा था बेलिनोग्लोसस, जिसे एक कॉर्न वॉर्म, टंग वॉर्म कहते हैं, वो भी इसी में आते हैं। तो यहाँ पर लार्वा कौन सा है, मैंने कहा टॉर्नेरिया लार्वा। अब हम लीड करने जा रहे हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्ड। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, पहले हम स्टडी करते हैं। क्वेश्चन पूछ रहा है हमसे कि एरिस्टोटल लालटेन, ठीक है, एरिस्टोटल लालटेन मैंने आपको इसमें हिंदी में बताया था अरस्तु का लालटेन, ठीक है, अरस्तु का लालटेन जो कि एक किस प्रकार का स्ट्रक्चर होता है, मैंने कहा यहां देखिए लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है मैस्टिकेटरी एपार्टस। क्या लिखा हुआ है, यहां लिखा हुआ है मैस्टिकेटरी एपार्टस। एक मतलब ये मैस्टिकेटरी एपार्टस क्या होता है, पहले मैं आपको ये एक्सप्लेन कर दूं। मैस्टिकेटरी वर्ड का मतलब होता है चबाना, ठीक है। क्या होता है, इसका मीनिंग होता है ये चबाने के लिए, मैस्टिकेशन के लिए जो भी उपकरण जैसे स्ट्रक्चर मिलते हैं, ठीक है। ये मैस्टिकेटरी का मतलब क्या होता है, ये टर्म जो है ये लिया गया है किससे, मैस्टिकेशन से लिया गया है। किससे? मैस्टिकेशन से लिया गया है। मैस्टिकेशन का मीनिंग क्या होता है? देखिए मैस्टिकेशन का मीनिंग होता है चबाना, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है? चबाना होता है। और एपार्टस का मीनिंग क्या है? मतलब पर्टिकुलर वो स्ट्रक्चर या उपकरण जैसा कुछ स्ट्रक्चर जिसे क्या कहते हैं? अरस्तु का लालटेन कहते हैं। ये किसमें पाया जाएगा? ठीक है, मैंने आपको क्वेश्चन समझाया, चार ऑप्शन दिए हुए हैं आपके पास। फर्स्ट ऑप्शन है क्या? सी अर्चिन, ठीक है। सेकंड ऑप्शन क्या है? एस्टेरियास। और थर्ड ऑप्शन क्या है? ऑफियोथ्रिक्स। और लास्ट ऑप्शन क्या है? फोर्थ ऑप्शन क्या है? सी एनीमोन। चारों ऑप्शन में से आप जल्द से जल्द मुझे बताएं कि ये मैस्टिकेशन मतलब चबाने के लिए या फिर इसको हम ये कहें भोजन के अंतर्ग्रहण के लिए पाए जाने वाले एक जो स्ट्रक्चर होता है, अपार्टस होता है, उपकरण के समान कुछ संरचनाएं होती हैं, ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं? अरस्तु का लालटेन या एरिस्टोटल लालटेन कहते हैं। आखिर ये कौन से मेंबर में प्रेजेंट होता है? ठीक है, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड ही क्वेश्चन है। हम वन बाय वन सभी मेंबर की बात करेंगे। देखिए हम यहाँ पे अगर किसकी बात करें, first of all sea urchin की बात करते हैं, ठीक है। यहाँ पे सी अर्चिन जो होता है इसे ही क्या कहते हैं स्टूडेंट? इसे ही कहते हैं इकाइनस। क्या कहते हैं इसे? इसे ही इकाइनस कहते हैं। और इकाइनस जो है वो किस वर्ग में आता है? मैंने कहा ये जो अरिस्टोटल का लालटेन है, अगर ये देखें कि पर्टिकुलर ये किस फाइलम में पाया जाने वाला करेक्टर है, पहले हम फाइलम की बात करते हैं, ठीक है। फाइलम में मैंने आपको किस फाइलम में बताया था? जब मैंने आपको इकाइनोडर्मेटा फाइलम बताया था, ठीक है। इकाइनोडर्मेटा फाइलम में जब हमने क्या डिस्कस किया था, ये एक जो वर्ग होता है, एक क्लास जो होता है उसी का, जैसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है इकाइनोइडिया। क्या कहते हैं इसे? इकाइनोइडिया कहते हैं। तो इसी पर्टिकुलर इकाइनोइडिया में जो मेंबर होता है उसे क्या कहते हैं? इकाइनस कहते हैं। और इकाइनस को ही क्या कहते हैं? मैंने कहा इसी को सी अर्चिन भी कहते हैं, समुद्री अर्चिन कहते हैं, ठीक है। और इकोनोइडिया या इकाइनस में ही क्या प्रेजेंट होता है? मैंने कहा ये अरिस्टोटल लालटेन क्या होता है? प्रेजेंट होता है, जो कि यहाँ पे किसमें हेल्प करता है? मैंने कहा ये मैस्टिकेटरी अपार्टस होता है, जो कि मैस्टिकेशन में हेल्प करेगा, या फिर इसी को हमने क्या कहा था, ये जो है भोजन के अंतर्ग्रहण के अंग होते हैं, मतलब ये फूड इंजेशन मतलब भोजन के अंतर्ग्रहण के लिए पाए जाने वाले क्या होते हैं, स्ट्रक्चर्स होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ऑफियोथ्रिक्स, ऑफियोथ्रिक्स कहाँ से होगा? मैंने कहा ऑफियोथ्रिक्स जो है इसे हमने क्या कहा था, ब्रिटल स्टार या भंगुर तारा। लेकिन आपको मैंने वहां पे एक नोट पॉइंट प्रोवाइड किया था कि एरिस्टोटल जो लालटेन होता है वो केवल एक ही वर्ग में पाया जाने वाला अभिलाक्षणिक गुणधर्म होता है, और वो वर्ग कौन सा होता है? मैंने कहा इसे कहते हैं इकाइनोइडिया। क्या कहते हैं? इकाइनोइडिया कहते हैं। बिल्कुल सीधा सा स्ट्रेट फॉरवर्ड जो है हमारा क्वेश्चन था। सीधे हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number four. Question number four देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर पहले पढ़ते हैं कि आखिर आपसे क्या पूछ रहा है। यहाँ पे जो है पूछ रहा है कि tick mark the wrong match, मतलब चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन जो है मिलान वाले हैं, मैचिंग वाले क्वेश्चन बता रहे हैं। चारों ऑप्शन के सामने जो है आपको दिख रहे हैं कि पर्टिकुलर मैचिंग वाले कॉलम बने हुए हैं, ठीक है। एक कॉलम में पर्टिकुलर ये करेक्टर दिया हुआ है और एक स्पीसीज का नाम दिया हुआ है फर्स्ट कॉलम में, ठीक है। सेकेंड में दिया हुआ है आपको क्या क्लासेस गिवन है, ठीक है। आपको बस ये पहचानना है कि यहाँ पे कौन सा कॉलम मिसमैच है। मिसमैच का मतलब रॉन्ग आंसर कौन सा है। फर्स्ट देखिए, फर्स्ट देखिए यहाँ पे कौन क्या है, आपसे पूछ रहा है कि क्या ये सी लिली जो है क्राइनोइडिया से बिलोंग करता है, क्या ये सही है? मैंने कहा ब्रिटल स्टार जो है क्या ये ऑफियूरिडिया से बिलोंग करता है। थर्ड ऑप्शन है सी अर्चिन जो है वो इकाइनोइडिया से बिलोंग करता है। और उसके बाद जो लास्ट ऑप्शन है इस क्वेश्चन नंबर फोर का जो फोर्थ ऑप्शन है वो क्या है, सी कुकुम्बर जो है वो एस्टेरोइडिया से बिलोंग करता है। ठीक है, चार ऑप्शन है आपके पास, चारों में से आपको ये पहचानना है कौन सा गलत मिला हुआ है, मतलब रॉन्ग मैच के बारे में आपसे पूछ रहा है। ठीक है, देखिए क्यों ना हम एक बार इन सभी को सिस्टमेटिक ऑर्डर में हर पर्टिकुलर ऑप्शन को क्या करें, डिस्कस करें, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन का आंसर नहीं दे सकते, पहले सोचना पड़ेगा। ठीक है, लॉजिक है यहाँ पे। देखिए पहले आपको सोचना पड़ेगा सी लिली, मतलब सोचते हैं कि सी लिली के बारे में हमने कहाँ देखा था। ठीक है, यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल ये देखिए जितने भी मेंबर्स आपको दिख रहे हैं वो किस फाइलम के लग रहे हैं। ठीक है, ये क्लासेस जो है वो किस फाइलम के हैं, तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये डिसाइड करेंगे फाइलम कौन सा है। फाइलम कौन सा है, फाइलम है यहाँ पे इकाइनोडर्मेटा। क्या है, मैंने कहा इकाइनोडर्मेटा फाइलम की यहाँ पे बात की गई है। ठीक है, और इकाइनोडर्मेटा फाइलम में फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं सी लिली। ठीक है, सी लिली जो है मतलब यहाँ पे ये जो है इसे ही क्या कहते हैं, सी लिली को ही कहते हैं एंटीडॉन। क्या कहते हैं इसे, इसे हम कहते हैं एंटीडॉन कहते हैं। और ये जो एंटीडॉन होता है वो किस क्लास में आता है, मैंने कहा ये क्या, ये क्राइनोइडिया में आता है, बिल्कुल सही है, ये तो आता है किसमें, क्राइनोइडिया में ही आता है। लेकिन मैं आपको ये बता दूं, क्वेश्चन हमसे ये पूछ रहा है कौन सा करेक्ट मैच है, ये नहीं पूछ रहा कौन सा रॉन्ग मैच है, मिस मैच पूछ रहा है, ये तो बिल्कुल सही है। ठीक है, तो ये ऑप्शन तो कभी नहीं हो सकता। अब हम सेकंड ऑप्शन की बात करते हैं, ब्रिटल स्टार। ब्रिटल स्टार को जो है क्या कहते हैं, इसको कहते हैं भंगुर तारा। क्या कहते हैं इसको, इसको कहा जाता है भंगुर तारा, या फिर इसी को क्या कहते हैं स्टूडेंट, इसी को कहते हैं ऑफियोथ्रिक्स। क्या कहते हैं इसे, मैंने कहा इसे कहा जाता है ऑफियोथ्रिक्स। और ये जो ऑफियोथ्रिक्स है, भंगुर तारा है, उसके लिए आगे जो क्लासेस के नेम गिवन है वो क्या है, ऑफियोयूरिडा है, बिल्कुल सही है, तभी तो हम कह रहे हैं ऑफियोथ्रिक्स जिस पर्टिकुलर क्लास में आता है, भंगुर तारा जिस क्लास में आते हैं उसे क्या कहते हैं, ऑफियोयूरिडा कहते हैं। तो ये भी सही है, लेकिन हमारा ऑप्शन जो है सेकेंड ऑप्शन भी इसका जो है आंसर नहीं हो सकता, क्योंकि यहाँ पे रॉन्ग मैच के बारे में पूछ रहा है और ये तो क्या है, करेक्ट मैच है। देखिए थर्ड ऑप्शन की तरफ लीड करते हैं। थर्ड ऑप्शन क्या है, सी अर्चिन। ठीक है, समुद्री अर्चिन। अभी हमने थोड़ी देर पहले जो प्रीवियस क्वेश्चन था उसमें भी हमने डिस्कस किया था कि जो सी अर्चिन जिसे क्या कहते हैं, इसे ही कहते हैं इकाइनस। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है इकाइनस। और ये जो इकाइनस होता है ये किस क्लास के मेंबर होता है, मैंने कहा ये इकाइनोइडिया का होता है। किसका होता है, इकाइनोइडिया का होता है। ठीक है, तो मतलब ये भी क्या है, ये स्टार्टिंग के तीनों ही करेक्ट मैच हो गए। क्वेश्चन पूछ रहा था कौन सा रॉन्ग मैच है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है फोर्थ ऑप्शन ही मुझे सही लग रहा है। अब देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, सी कुकुम्बर। सी कुकुम्बर हमने पढ़ा था समुद्री खीरा के बारे में, मैंने आपको बताया था, ठीक है। पहले ये देख लें समुद्री खीरा या फिर हमने समुद्री ककड़ी कहा था, और ये जो है बेसिकली किसका कॉमन नेम था, हमने यहाँ पर एक एग्जाम्पल पढ़ा था स्टूडेंट, अगर आपको याद हो, हमने यहाँ पर पढ़ा था होलोथूरिया के बारे में, ठीक है, या फिर होलियो होलो जो थूरियंस होते हैं, होलोथूरिया या फिर होलोथूरियंस जो एक स्पीसीज होता है इस पर्टिकुलर फाइलम का, इकाइनोडर्मेटा फाइलम का, इसी को क्या कहते हैं, सी कुकुम्बर कहते हैं। और ये जो सी कुकुम्बर होता है वो किसका पर्टिकुलर, किस क्लास से बिलोंग करता है, तो बेसिकली यहाँ पर तो लिखा हुआ है एस्टेरोइडिया, और यहाँ पर क्या ये सही है क्या, मैंने कहा नहीं, बिल्कुल ये सही नहीं है, मैंने कहा ये रॉन्ग मैच है, ठीक है। क्यों, एस्टेरोइडिया में तो क्या आते हैं, मैंने कहा एस्टेरोइडिया में तो एस्टेरियाज आते हैं। एस्टेरियाज का मतलब क्या होता है, मतलब तारा मछली, स्टार फिश जो है किसमें आते हैं, एस्टेरोइडिया में आते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पर सी कुकुम्बर किसमें आते हैं, मैंने कहा इसका जो क्लास है ना, मैंने कहा इसका क्लास कौन सा है, मैंने कहा इसका क्लास होता है स्टूडेंट होलोथुरोइडिया। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है होलोथुरोइडिया कहते हैं। तो होलोथुरोइडिया में क्या आता है, होलोथुरियंस आते हैं। ये जैसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं सी कुकुम्बर या फिर इसे समुद्री खीरा या समुद्री ककड़ी कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा रॉन्ग मैच वाला हो गया, मैंने कहा ये जो फोर्थ ऑप्शन दिख रहा है जिसमें मैच किया हुआ है किसका किसके साथ, मैंने कहा सी कुकुम्बर को जो है एस्टेरोइडिया में बताया गया है, वो तो क्या है, मैंने कहा ये रॉन्ग मैच होता है, ठीक है। हमने हर ऑप्शन को इंडिविजुअली सेपरेटली डिस्कस किया है, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको बताया हुआ है कि अगर कोई ऑप्शन ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पे पहले ये भी देखना होता है उस करेक्ट ऑप्शन से पहले आप जो है बाकी के जो थर्ड थ्री ऑप्शंस होते हैं उसको भी एनालाइज करें कि आखिर ये गलत क्यों है, ठीक है। सीधे क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की ओर बढ़ते हैं, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, पहले हम इसको रीड करते हैं क्या पूछ रहा है हमसे ये क्वेश्चन। ये बोल रहा है कि member of Echinodermata has a specific system which is not found in the other phylum and it is, ठीक है। ये पूछ रहा है कि मेंबर ऑफ इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्मेटा जो संघ है इसमें आने वाले जितने भी सदस्य होते हैं, ठीक है, उसमें एक स्पेशल टाइप का जो है सिस्टम प्रेजेंट होता है, तंत्र पाया जाता है जो किसी दूसरे फाइलम में नहीं पाया जाता। तो वो तंत्र कौन सा है? चार ऑप्शन है आपके पास, देखते हैं कौन कौन सा ऑप्शन है। केनाल सिस्टम, ठीक है, पहला क्या है केनाल सिस्टम, सेकंड ऑप्शन है water vascular system, third option क्या है रेस्पिरेटरी सिस्टम, और फोर्थ ऑप्शन क्या है रिप्रोडक्टिव सिस्टम। चारों ऑप्शन में से आपको कौन सा जो है सही लग रहा है, जल्द से जल्द आप अपने आंसर को पिक करें। बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है। इन दोनों ही ऑप्शंस में आपको कंफ्यूज नहीं होना, कौन सा ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन और सेकंड ऑप्शन। क्यों? क्योंकि ये केनाल सिस्टम मतलब वाटर केनाल सिस्टम दिया हुआ है और यहाँ पे क्या है वाटर वेस्कुलर सिस्टम। सीधे आते हैं इसके डिस्कशन पे, हम इसको डिस्कस करते हैं।
हमसे कौन से फाइलम की बात की रही है, हमने कहा कि यहाँ पर जो हम फाइलम देख रहे हैं ये कौन सा है, ये है इकाइनोडर्मेटा। कौन सा है ये? इकाइनोडर्मेटा है, ठीक है। लेकिन इससे पहले एक और फाइलम के बारे में मैं आपको बता दूं कि जब हमने पढ़ा था स्पंज के बारे में, किसके बारे में? स्पंज के बारे में। स्पंज को ही क्या कहते हैं? स्पंज को ही कहते हैं पॉरीफेरा, ठीक है। आपको जो है इन सभी आ, आने वाले जो आगे के फाइलम्स हैं उसको पीछे वाले बैकवर्ड वाले फाइलम के साथ कनेक्ट करना आना चाहिए, ठीक है। क्योंकि ऑप्शंस में ऐसे बहुत कम चांसेस होते हैं कि किसी पर्टिकुलर एक ही फाइलम के करेक्टर दिए हुए हों। ऑप्शन में क्या होगा, चारों ऑप्शन में चार अलग अलग फाइलम के करेक्टर दे देते हैं कई बार, है ना। तो आपको वहां पे जो है डिफ्रेंशिएट करने के लिए इस, इसको जो है इंटरकनेक्ट करना आना चाहिए, इनका जो है इंटरकनेक्शन जो है आना चाहिए डिफरेंट टाइप के फाइलम्स के कैरेक्टर्स के बीच में, ठीक है। अब देखिए मैंने कहा अगर यहाँ पे स्पंज और पॉरीफेरा की बात करते हैं तो यहाँ पर भी एक सिस्टम प्रेजेंट था जिसे क्या कहते हैं, जिसे कहते हैं डब्ल्यूसीएस, मतलब वाटर कैनाल सिस्टम। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं वाटर कैनाल सिस्टम कहते हैं, ठीक है। मतलब इसे क्या कहा जाता है, जल नाल तंत्र, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये कैनाल सिस्टम क्या है, यही नाल तंत्र को रिप्रेजेंट करता है। किसके लिए होता है? मैंने कहा ये जो है एच टू ओ के लिए होता है, मतलब यहाँ पे एच टू ओ जो है वो कंडक्शन शो करता है, और ये जल नाल तंत्र जो है वो पर्टिकुलर किसके, किस फाइलम से बिलोंग कर रहा है? मैंने कहा ये तो स्पंज से कर रहा है, ठीक है। अब देखिए इकाइनोडर्मेटा में क्या होता है, इकाइनोडर्मेटा में होता है क्या, मैंने कहा ये होता है, ठीक है, मतलब वाटर वेस्कुलर सिस्टम होता है, ठीक है। वाटर वेस्कुलर सिस्टम मतलब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर होगा जल संवहन तंत्र। क्या होगा? जल संवहन तंत्र होता है किसमें? मैंने कहा यहाँ पर अगर किसकी बात करें, यहाँ पे इकाइनोडर्मेटा के मेंबर्स की बात करते हैं तो उसमें वाटर कैनाल सिस्टम नहीं होता है, क्या होता है? वाटर वेस्कुलर सिस्टम होता है, जो किसी दूसरे फाइलम में नहीं पाया जाएगा। इसका क्या है, एक स्पेशल कैरेक्टर होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए अगर यहाँ पे सीधे वाटर वेस्कुलर सिस्टम के फंक्शन के बारे में भी आपको बताया था, वाटर के पाथवे के बारे में अभी आपको बताया था कि क्या होता है कि इसके डोर्सल सरफेस पे क्या होता है, मैंने कहा एक स्पेशल टाइप के नलिका प्रेजेंट होता है, इसे चाली नलिका कहते हैं, सीव ट्यूब या मेड्रिपोराइट कहते हैं। वाटर सीव ट्यूब से सीधे आता है किसमें, मैंने कहा यह आता है पहले स्टोन कैनाल में, फिर जाता है रिंग कैनाल में, फिर जाता है रेडियल कैनाल में, फिर आता है लेटरल कैनाल में, फिर आता है ट्यूब फिट में, फिर आता है पोडियम में, फिर जाता है सकर में, और सकर से बाहर क्या हो जाता है, वाटर जो है एक्सक्रीट हो जाता है, बाहर निकल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर यही पूछ रहा है कि वाटर वेस्कुलर सिस्टम ही वो क्या है, बेसिकली सही आंसर है जो यहाँ पे इस क्वेश्चन से बिलोंग करता है। लेकिन मैं आपको इसके फंक्शन के बारे में भी यहाँ पे बता दूं, क्योंकि डिटेल स्टडी कर रहे हैं। यहाँ पे फंक्शन देखें तो फंक्शन कौन कौन सा होता है, मैंने कहा यहाँ पर ये फूड को कैप्चर करने के लिए भी क्या होते हैं, रेस्पॉन्सिबल होते हैं। मतलब जो है भोजन को कलेक्ट करने के लिए, उसको एकत्रित करने के लिए क्या होते हैं, रेस्पॉन्सिबल होते हैं। इसके साथ साथ जो नेक्स्ट यहाँ पे इसका फंक्शन होता है ये होता है फूड का इंजेशन। क्या होता है, ये होता है फूड का इंजेशन, मतलब ये भोजन के अंतर्ग्रहण में भी हेल्प करते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे समटाइम ये किसमें हेल्प करेंगे, रेस्पायरेशन में, श्वसन में हेल्प करते हैं। रेस्पायरेशन के साथ साथ ये किसमें हेल्प करते हैं, मैंने कहा ये जो है एक्सक्रीशन में हेल्प करते हैं। किसमें, एक्सक्रीशन में। लेकिन इन सभी फंक्शन के अलावा जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और मेन फंक्शन जो होता है वो क्या होता है? मैंने कहा मेन फंक्शन होता है लोकोमोशन। क्या होता है? अगर यहाँ पे लोकोमोशन की बात करें, गमन की बात करते हैं, तो गमन जो है बेसिकली अगर लोकोमोशन की बात करते हैं तो यहाँ पे ये पर, इस प्रकार के जो कार्य होते हैं वो मुख्य रूप से जल संवहन तंत्र जो है वो क्या करता है, प्रदर्शित करता है। ट्यूब फीट के थ्रू जो है यहाँ पे लोकोमोशन और गमन देखने को मिलता है। लेकिन इन सभी कार्य में कौन सा कार्य नहीं करता ये? मैंने कहा रिप्रोडक्शन के लिए ये कभी भी रिस्पॉन्सिबल नहीं होता। मतलब ये जो जल संवहन तंत्र होता है सभी प्रकार के कार्य कर रहा है यूं तो, लेकिन यहाँ पे रिप्रोडक्शन का कार्य कभी नहीं करता। इसके बारे में हमने डिटेल में स्टडी कर लिया था जब मैंने आपको इकाइनोडर्मेटा फाइलम के बारे में बताया था, ठीक है। चलते हैं सीधे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, देखिए पहले हम रीड करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स कौन सा है। क्वेश्चन पूछ रहा है कि respiratory organs in the mollusc are, ठीक है। यहां पूछ रहे हैं मोलस्क किसको कहेंगे? मोलस्क कहेंगे जो भी मोलस्का फाइलम के जो मेंबर्स होते हैं उसके मोलस्क कहते हैं या मोलस्कन्स कहते हैं, ठीक है। अब देखिए मोलस्क जो होते हैं उसमें श्वसन के लिए पाए जाने वाले जो स्ट्रक्चर होते हैं वो कौन से होते हैं ये पूछ रहा है। देखिए चार ऑप्शन है, सीधे यहाँ पे बहुत सिंपल से ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है टिनिडिया, सेकंड ऑप्शन है ट्रेकिया, थर्ड ऑप्शन है बुक लंग्स और फोर्थ ऑप्शन क्या है, केवर्स ऑर्गन है, ठीक है। ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं आपके पास, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड ही क्वेश्चन है, बिल्कुल टाइम नहीं लगना चाहिए। आप जल्द से जल्द जो है अपने आंसर को पिक करें। कमेंट बॉक्स में सीधे यहाँ पे आंसर पे आते हैं कि श्वसन, यहाँ पे श्वसन के लिए जो अंग होता है मोलस्का फाइलम में वो कौन सा होता है। स्पेशली सीधे ही यहाँ पे डायरेक्ट टिक कर रहा हूं, ये कौन सा होता है, टिनिडिया होता है, ठीक है। मैंने आपको बताया था कि अगर यहाँ पे मोलस्का में हम किस मोलस्कन्स की बात करें, अगर हम यहाँ पे पहले जलीय मोलस्कन्स की बात करते हैं, किसके, मैंने कहा अगर यहाँ पे जलीय मोलस्कन्स की बात करते हैं तो जलीय मोलस्कन्स में क्या होता है, टिनिडिया प्रेजेंट होता है। टिनिडिया कहाँ प्रेजेंट होता है, मैंने कहा टिनिडिया जो है इनके मेंटल कैविटी में, जो प्रवार गुहा है ना, वहां पर क्या होते हैं, टिनिडिया प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और मैंने आपको एक स्नेल का हाइपोथेटिकल डायग्राम बता के इसको एक्सप्लेन किया था। और मेंटल कैविटी में प्रेजेंट होते हैं। और ये टिनिडिया होते क्या हैं, मैंने कहा ये जो टिनिडिया है वो बेसिकली गिल जैसे स्ट्रक्चर होते हैं, जिसे क्या कहते हैं, ये जो गिल होते हैं वो कैसे होते हैं, मैंने कहा ये पंख नुमा होते हैं, विंग लाइक होते हैं, पंख नुमा गिल प्रेजेंट होता है जो कि किसमें हेल्प करता है, मैंने कहा जो कि रेस्पिरेशन में हेल्प करता है। लेकिन रेस्पिरेशन के साथ साथ ये किसमें हेल्प करेगा, मैंने कहा यहां पर रेस्पिरेशन में तो हेल्प करता है, लेकिन इसके साथ साथ ये जो है एक्सक्रीशन में भी क्या करता है, हेल्प करता है, ठीक है। हमने ये देखा, ठीक। अब देखते हैं यहाँ पे ट्रेकिया क्यों नहीं पॉसिबल, ट्रेकिया तो है ही नहीं, ठीक है। मैंने कहा बुक लंग, बुक लंग भी नहीं होते, ये तो आर्थ्रोपोड्स के होते हैं, ठीक है। केबर्स ऑर्गन तो बिल्कुल नहीं हो सकता क्योंकि ये तो केबर्स ऑर्गन रेस्पिरेशन से नहीं एक्सक्रीशन से रिलेटेड ऑर्गन होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जलीय प्रकार के मोलस्कन्स में देखा टिनिडिया होता है, ठीक है। लेकिन जब मैंने आपको बताया था अगर हम किसकी बात करें, यहाँ पे स्थलीय प्रकार के मोलस्कन्स की बात करते हैं, मतलब हम बात करते हैं टेरेस्ट्रियल टाइप के मोलस्कन से, ठीक है। अगर यहाँ पे क्वेश्चन होता है स्पेशली किसके बारे में, अगर यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछता कि स्थलीय प्रकार के मोलस्कन में क्या होता है, तो यहाँ पर आंसर होता हमारा क्या, आंसर होता पल्मोनरी सेक। क्या होता, यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, पल्मोनरी सेक प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो हमारा सीधे आंसर कौन सा हो गया, टिनिडिया आंसर जो हमारा हो गया, सही हो गया, करेक्ट हो गया कि यहाँ पे श्वसन अंग जो है मोलस्का में जो पाए जाते हैं वो क्या होते हैं, टिनिडिया होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर लीड करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। पहले हम पढ़ते हैं हमसे क्या पूछ रहा है। ये पूछ रहा है कि पिलीसाइपोडा जो है क्लास होता है उसे और क्या कहा जाता है, ठीक है। पिलीसाइपोडा आर आल्सो कॉल्ड, चार ऑप्शन है आपके सामने। फर्स्ट ऑप्शन है बाइवल्विया, सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे लेमिलरी ब्रैंकिया, ठीक है, और यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है वो क्या है, बोथ ऑफ द एबो, और यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या है, नन ऑफ द एबो, ठीक है। सीधा सा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, आपको बस बताना है पिलीसाइपोडा जो है बेसिकली ये क्लास होता है, ठीक है, और इस क्लास के बारे में हमने स्टडी कर रखा है। और यहाँ पर जब हम किसके बारे में, जब मोलस्का का क्लासिफिकेशन देखते हैं तो मैंने आपको वहां पे बताया था पिलीसाइपोडा के बारे में। सीधा इसका आंसर है क्या, मैंने कहा यहाँ पे बायवाल्विया है। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि पिलीसाइपोडा जो है क्लास को बायवाल्विया क्यों कहते हैं, क्योंकि मैंने कहा था यहाँ पर कुछ एक कपाट जैसे स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, यहाँ पर कुछ एक वाल्व के समान जो है स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं और इनके वाल्व की संख्या कितनी होती है, दो होती है, ठीक है। इसीलिए इसे क्या कहते हैं, मैंने कहा बायवाल्विया कहते हैं, जहां पे बाय का मतलब क्या होता है, टू होता है, ठीक है। अगर यहाँ पे हम किस क्लास की बात करें, यहाँ पर तो हमने ये पिलीसाइपोडा की बात की है, लेकिन यहाँ पे अगर हम किस क्लास की बात करें, यहाँ पे अगर क्वेश्चन गैस्ट्रोपोडा के बारे में आता तो गैस्ट्रोपोडा में कितने वाल्व होते हैं, मैंने कहा यहाँ पर केवल एक सिंगल वाल्व होता है, ये होते हैं। और द्विकपाटीय कौन होते हैं, पिलीसाइपोडा के जो भी मेंबर होते हैं, ठीक है। सीधा सा स्ट्रेट फॉरवर्ड इसका क्या था आंसर था कि पिलीसाइपोडा जो है किसे कहा जाता है, मैंने कहा ये जो है इसे बायवाल्विया भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ लीड करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट में क्या पूछ रहा है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये डबल स्टार लगाने वाला क्वेश्चन है। ये क्या है कि इंक ग्लैंड अकर्स इन, मतलब यहां पे पूछ रहा है कि स्याही ग्रंथि जो है किसमें पाए जाते हैं। चार ऑप्शन है आपके पास, चारों मेंबर दिए हुए हैं, कौन से हैं, मैंने कहा एक तो है क्या एफिन्यूरिया, ठीक है, सेकेंड क्या है सिफेलोपोडा, फिर थर्ड ऑप्शन है गैस्ट्रोपोडा और फोर्थ ऑप्शन क्या है पिलीसाइपोडा। चारों क्लासेस के नेम गिवन है आपके पास और चारों क्लासेस में से आपको जल्द से जल्द बताना है मुझे कि यहाँ पे स्याही ग्रंथि जो है किसमें प्रेजेंट होते हैं, इंक ग्लैंड किसमें पाए जाते हैं, ठीक है। सीधा सा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, पहले आप सोचें कि ये किस फाइलम से बिलोंग कर रहा है, फिर आप सोचें कि कौन सा क्लास है, फिर सोचें कि कौन सा मेंबर है और उसमें स्याही ग्रंथि का काम क्या है। ये सारे जो है क्वेश्चन को आपको एक दूसरे से इंटररिलेट करके बताना है। चारों ऑप्शन में से सीधे हम डिस्कशन पे आते हैं कि आखिर कौन सा जो है इसमें सही होना चाहिए। पहले मैं बात करते हैं, पहले हम बात करते हैं यहाँ पे कि ये जो इंक ग्लैंड होते हैं बेसिकली इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है स्याही ग्रंथि। क्या कहते हैं इसे, इसे स्याही ग्रंथि कहते हैं, ठीक है। जब मैंने आपको किसके बारे में बताया था, जब मैंने आपको सिफेलोपोडा के बारे में बताया था, ठीक है, जब मैंने आपको मोलस्का फाइलम पढ़ाया था तो वहां पे सिफेलोपोडा एक क्लास था, ठीक है, और इसी सिफेलोपोडा क्लास में क्या होता है, यहाँ पे इंक ग्लैंड प्रेजेंट होता है। और सिफेलोपोडा क्लास को हम किसमें, किस फाइलम में पढ़ते हैं, मैंने कहा ये हम मोलस्का फाइलम में जब हम पढ़ते हैं, किस क्लास में, किस क्लास के बारे में, किस वर्ग के बारे में, हम यहाँ पे जब ये सिफेलोपोडा क्लास के बारे में पढ़ते हैं तो वहां पे एक मेंबर भी तो आता है। मैंने कहा कौन सा, मैंने कहा ऑक्टोपस। कौन सा होता है, ये ऑक्टोपस होता है। ऑक्टोपस में जो है यहाँ पे स्याही ग्रंथि प्रेजेंट है, लेकिन इसका वर्क क्या होता है, मैंने आपको ये भी बताया था कि ये आक्रमण और स्वयं की सुरक्षा के लिए पाए जाने वाले कुछ एक स्ट्रक्चर यहाँ पे स्याही ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। मैंने कहा ये क्या होते हैं, ये ऑफेंस एंड डिफेंस के लिए पाए जाने वाले, ठीक है। मैंने कहा ये ऑफेंस एंड डिफेंस के लिए पाए जाने वाले क्या होते हैं, स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। अब सीधे लीड करते हैं, हमारा सीधे आंसर क्या हो गया इस क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर एट का सिफेलोपोडा हो गया, ठीक है, जिसमें क्या प्रेजेंट होता है, यहां पर स्याही ग्रंथि प्रेजेंट होती है, ठीक है। सीधे हम क्वेश्चन नंबर एट के बाद क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ लीड करते हैं। क्या है ये, मैंने कहा apple snail is the common name of. सीधा बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछ रहा है कि ये जो सेब घोंगा जिसे हिंदी में कहते हैं, एप्पल स्नेल जो कहते हैं, ये किसका कॉमन नेम है, किसका सामान्य नाम है। चार ऑप्शन आपके पास दिया हुआ है, ये चार ऑप्शन कौन से हैं, मैंने कहा फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पे टर्बिनेला, ठीक है, सेकंड ऑप्शन है पाइला, थर्ड क्या ऑप्शन है सिप्रिया, ठीक है, और यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है ये क्या है, एप्लाइसिया है। चारों ऑप्शन जो है यहाँ पे दिए हुए हैं, जल्द से जल्द आप मुझे बताएं कि ये जो एप्पल स्नेल है वो उसका कॉमन नेम क्या होता है, ये किसका कॉमन नेम होता है, ये पूछ रहा है हमसे। चारों ऑप्शन में से बिल्कुल आपको जो सेकेंड ऑप्शन दिख रहा है स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है, सोचने वाले कोई टाइम ही नहीं लगना चाहिए इस क्वेश्चन में, बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन है। सीधे हम बात करेंगे किसको कहते हैं, मैंने कहा ये पाइला को कहते हैं, ठीक है। किसको कहा जाता है, ये पाइला को कहा जाता है। और पाइला जो है बेसिकली हम किस क्लास में पढ़ते हैं, जब मैंने आपको मोलस्का फाइलम में गैस्ट्रोपोडा के बारे में बताया था तो वहां पे बताया था एप्पल स्नेल के बारे में, ठीक है। अब देखिए सीधा सा आंसर था क्वेश्चन नंबर नाइन का, कौन सा ऑप्शन है, पाइला है, ठीक है। सीधे क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ लीड करते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन जो है ये है हमसे पूछ रहा है कि ऑर्गन ऑफ बोजानस जो है वो कहाँ पाए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है कि ऑर्गन ऑफ बोजानस जो होता है, मतलब ये क्या होते हैं, एक प्रकार के उत्सर्जन के लिए पाए जाने वाले स्ट्रक्चर होते हैं, मतलब एक्सक्रीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल, मतलब उत्सर्जन के लिए पाए जाने वाले स्ट्रक्चर होते हैं ऑर्गन ऑफ बोजानस। इसके बारे में मैंने आपको किस फाइलम में बताया था, ये चार फाइलम या फिर चार जो कैरेक्टर दिए हुए, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको बताना है कि इन चारों में से ये ऑर्गन ऑफ बोजानस किससे संबंधित है, किससे बिलोंग करता है, किससे रिलेटेड होता है। देखिए चार ऑप्शन है, फर्स्ट है कॉर्डेटा, सेकंड ऑप्शन यहाँ पे इकाइनोडर्मेटा, थर्ड क्या ऑप्शन है? थर्ड है एनालिडा और फोर्थ ऑप्शन क्या है? मोलस्का। ठीक है, चारों ऑप्शन दिए हुए हैं, चारों फाइलम हैं। आपको जल्द से जल्द मुझे बताना है कि यहाँ पे ऑर्गन ऑफ बोजानस जो हैं ये एक प्रकार का उत्सर्जी संरचना है। मैंने हिंट भी दे दिया आपको, ये क्या है? एक्सक्रीशन के लिए पाए जाने वाले स्ट्रक्चर होते हैं। और चारों ऑप्शन में से कौन सा सही है? देखिए सीधा सा स्ट्रेट फॉरवर्ड इसका आंसर होना चाहिए, लेकिन उससे पहले हम डिस्कशन करते हैं पहले कि ये ऑर्गन ऑफ बोजानस क्या होता है। देखिए जैसा कि अभी मैंने आपको कहा कि ये जो है क्या होते हैं, ये एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर होते हैं। क्या होते हैं ये? ये एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर होते हैं, मतलब ये क्या है, उत्सर्जन के लिए पाए जाने वाले क्या होते हैं? मैंने कहा ये उत्सर्जन के लिए पाए जाने वाले क्या होते हैं, संरचना होते हैं, एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर होते हैं। ठीक है, और इसी ऑर्गन ऑफ बोजानस को क्या कहा जाता है? इसी को कहते हैं क्रेब्स ग्लैंड। क्या कहते हैं इसको? मैंने कहा इसी को कहते हैं क्रेब्स ग्लैंड भी कहते हैं। और इसी के साथ साथ इसे और क्या कहते हैं, इसे पेरिकार्डियल ग्लैंड भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? इसे पेरिकार्डियल ग्लैंड भी कहा जाता है। ठीक है, अब देखो मैंने ये सभी तरह के जो ग्रंथि के बारे में आपको किस क्लास में बताया था, मैंने आपको बेसिकली, आ, किस फाइलम में बताया था, किस संघ में बताया था। हमने जब पढ़ा था मोलस्का, मोलस्का में मैंने उत्सर्जी संरचनाओं के बारे में pericardial gland, Krebs gland, organ of Bojanus, इनके बारे में क्या किया था, एक्सप्लेन किया था। तो आंसर क्या हो गया हमारा इस क्वेश्चन का, क्वेश्चन नंबर 10 का आंसर क्या हो गया यहाँ पे, मोलस्का फाइलम हो गया। सीधे लीड करते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11 क्या है, देखिए पूछ रहा है ऑक्टोपस के बारे में क्वेश्चन आया हुआ है। यहाँ पे ऑक्टोपस का कॉमन नेम आपसे पूछ रहा है, ठीक है, कि octopus is commonly called, octopus जो है उसको जो है क्या कहा जाता है सामान्य रूप से, उसका सामान्य नाम क्या होता है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। मैं उम्मीद करता हूं कि मुझे क्वेश्चन रीड करने, इसके ऑप्शन रीड करने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, बिल्कुल सिंपल सा है। फर्स्ट क्या है, कटल फिश, सेकेंड है डेविल फिश, और थर्ड जो है हैग फिश, और यहाँ पे सिल्वर फिश भी दिया हुआ है। ठीक है, देखिए सीधा सा आंसर है, इसे क्या कहते हैं ऑक्टोपस को। ऑक्टोपस पहले किस क्लास का मेंबर होता है ये बता बताएं। यहाँ पे ये जो है बेसिकली किस क्लास का मेंबर है, मैंने कहा जब हमने पढ़ा था मोलस्का में कौन सा, मैंने कहा सिफेलोपोडा क्लास। कौन सा क्लास, सिफेलोपोडा क्लास। सिफेलोपोडा को और क्या कहते हैं, इसी को कहा जाता है साइफोनोपोडा। क्या कहते हैं इसको, इसी को साइफोनोपोडा कहते हैं। और साइफोनोपोडा में ऑक्टोपस के बारे में हमने स्टडी किया था और इसका कॉमन नेम क्या होता है, मैंने कहा ये जो सेकेंड ऑप्शन है जिसे क्या कहते हैं, डेविल फिश, मतलब राक्षस मछली कहते हैं। ठीक है, सीधे से स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल से क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 11 की ऑक्टोपस का कॉमन नेम क्या होता है, डेविल फिश होता है। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ लीड करते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 पूछ रहा है वैक्स। ठीक है, wax is produced by, wax एक प्रकार का उत्पाद होता है, वो बेसिकली कौन से स्पीसीज के थ्रू जो है प्रोड्यूस होते हैं, उत्पादित किए जाते हैं। चार ऑप्शन हैं। फर्स्ट ऑप्शन है एंट, ठीक है, सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे हनी बी, और थर्ड ऑप्शन क्या है? लोकस्ट। और यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या दिया हुआ है? ऑल, ठीक है। आपको बताना है कि ये जो वैक्स हैं वो किसके द्वारा मेनली प्रोड्यूस किए जाते हैं। देखिए मैंने आपको सीधे से जब मैंने आपको इंसेक्टा क्लास के बारे में आपको बताया था वहाँ पे इसको डिस्कस किया था। मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी ने अपने आंसर क्या कर दिए होंगे, लेफ्ट कर दिए होंगे। ये सीधे पूछ रहा है वैक्स के बारे में। वैक्स को क्या कहते हैं? इसी को हम क्या कहते हैं? इसी को हम कहते हैं मोम, ठीक है। और ये जो है प्राइमरी प्रोडक्ट किसका होता है? आप जानते हैं हनी बी का होता है, ठीक है। हनी बी के बारे में मैंने आपको किस क्लास में बताया? जब मैंने आपको इंसेक्टा क्लास बताया था। किसके बारे में? जब मैंने आपको इंसेक्टा, इंसेक्टा को ही क्या कहते हैं? इंसेक्टा को ही कहते हैं हेक्सापोडा। क्या कहते हैं इसको? हेक्सापोडा कहते हैं। इस हेक्सापोडा क्लास में मैंने हनी बी के बारे में, एपिस के बारे में आपको बताया था कि इसके प्राइमरी प्रोडक्ट क्या होते हैं। मैंने कहा ये जो है इंसेक्टा या फिर ये जो हेक्सापोडा का मेंबर जो हनी बी होता है, इसका प्राइमरी प्रोडक्ट क्या होता है? मोम होता है। इसे क्या कहते हैं? वैक्स भी कहते हैं, ठीक है। और अगर हम हनी की बात करें तो हनी क्या होता है? मैंने कहा उनके जो पैर में यानी कुछ कुछ एक फीट में जो क्या होते हैं, कुछ एक मेंबर जो होते हैं, कुछ एक स्पीसीज या प्रजाति की बात करें हनी बी की, तो उनके जो है फिट के आगे एंटीरियर पार्ट में क्या प्रेजेंट होता है? मैंने कहा उसके एंटीरियर पार्ट में पोलन बास्केट होते हैं, ठीक है, जहां से वो फूल के रस को क्या करते हैं, इकट्ठा करते हैं। तो मैंने कहा हनी जो है उसका सेकेंडरी उत्पाद हो सकता है, लेकिन मेजरली प्राइमरी उत्पाद क्या होता है? वैक्स होता है या मोम होता है, ठीक है। सीधे हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ लीड करते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह कौन सा है? देखिए पूछ रहा है कि क्रैब एंड प्रॉन, ठीक है, ये दो स्पीसीज दिए हुए हैं। पूछ रहा है कि ये कौन से क्लास से बिलोंग करता है। चार क्लास आपको ऑप्शन में दिए हुए हैं, कौन कौन सा है? फर्स्ट क्लास है इंसेक्टा, सेकंड क्लास है डिप्लोपोडा, थर्ड क्या है क्रस्टेशिया, और लास्ट क्लास क्या है एरेक्निडा, ठीक है। इन चारों ऑप्शन में से आपको जल्द से जल्द मुझे बताना है कि कौन सा ऐसा क्लास है जिसमें ये स्पीसीज जिसे हम क्रैब कह रहे हैं या प्राउन कह रहे हैं वो संबंधित है, रिलेटेड है, ठीक है। जल्द से जल्द आप मुझे बताएं कि कौन सा ऑप्शन जो है आपके अकॉर्डिंग मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर लग रहा है। सीधा सा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है ये कि आपको बस सोचना है कि पहले कौन से हम फाइलम की बात कर रहे हैं, फिर आपको सोचना है कि यहाँ पे कौन सा ऑप्शन आना चाहिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे सीधे ही ये बात करते हैं कि ये किस फाइलम के मेंबर के बारे में बोल रहा है। मैंने कहा ये अगर हम किसकी बात करें, ऑर्थ्रोपोडा की, किसकी बात करें यहाँ पे, ऑर्थ्रोपोडा की बात करें, ठीक है। ऑर्थ्रोपोडा फाइलम में जब मैंने आपको कौन सा क्लास पढ़ाया था, जब मैंने आपको क्रस्टेशिया क्लास पढ़ाया था, क्रस्टेशिया के डिफरेंट मेंबर के बारे में हमने डिस्कस किया था कि ये जो क्रैब होते हैं इसे क्या कहते हैं, इसे केकड़ा कहते हैं या इसे कैंकर कहते हैं, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे प्राउन की बात करें तो प्राउन को हिंदी में क्या कहा जाता है, झींगा मछली कहा जाता है, पेलामोन इसको कहते हैं। और ये जो है क्रैब और प्रॉन दोनों ही किस क्लास से बिलोंग करते हैं, मैंने कहा क्रस्टेशिया क्लास से बिलोंग करते हैं। और क्रस्टेशिया क्लास जो है कौन से फाइलम में हम करते हैं स्टडी, मैंने कहा ऑर्थ्रोपोडा फाइलम में स्टडी करते हैं, जो कि animal diversity का लार्जेस्ट फाइलम होता है, ठीक है। सीधे लीड करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 क्या है पहले हम देखते हैं क्या पूछ रहा है। पूछ रहा है the biggest class of animal kingdom, ठीक है। पूछ रहा है कि एनिमल किंगडम मतलब जंतु जगत जो है उसका बिगेस्ट क्लास मतलब सबसे बड़ा वर्ग कौन सा है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं आपके पास। फर्स्ट ऑप्शन है आर्थ्रोपोडा, सेकंड ऑप्शन है इंसेक्टा, थर्ड ऑप्शन है यहाँ पे ममेलिया और फोर्थ ऑप्शन क्या है यहाँ पे क्रस्टेशिया के बारे में। बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड फैक्चुअल क्वेश्चन ही पूछ लिया है, इसमें सोचने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, लॉजिकल क्वेश्चन है नहीं, सीधे ही आपका आंसर होना चाहिए कि अगर हम जब भी लार्जेस्ट फाइलम की बात करते हैं तो होता है आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा का ही क्लास है जिसे क्या कहते हैं, हेक्सापोडा या फिर इंसेक्टा कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? मैंने कहा इसे कहा जाता है हेक्सापोडा या फिर इंसेक्टा कहते हैं। तो ये हमारा आंसर क्या हो गया, इंसेक्टा और हेक्सापोडा। एनिमल किंगडम का वो बेसिकली वो क्लास है, वो जगत है जिसमें कौन सा स्पीसीज आता है। मैंने कहा ये इंसेक्टा क्लास में ही ये कह सकते हैं कि नंबर ऑफ स्पीसीज जो होता है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब इसकी जैव विविधता बहुत ज़्यादा है, बायोडाइवर्सिटी बहुत अधिक है, इसीलिए हम कहते हैं कि इंसेक्टा या फिर हेक्सापोडा जो है is considered as a largest class of animal kingdom. ठीक है, सीधा सा यहाँ पे आंसर था। क्वेश्चन नंबर 14 को हमने डिस्कस कर लिया, सीधे लीड करते हैं क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। ठीक है, ये क्या पूछ रहा है आपसे, देखिए यहाँ पे एक स्पीसीज दिया हुआ है, पूछ रहा है स्कोलोपेंड्रा। क्या है? स्कोलोपेंड्रा, जिसे हम सेंटीपीड भी कहते हैं। ठीक है, आपको बताना है कि ये किस क्लास से संबंधित है। ये जो स्कोलोपेंड्रा होता है या सेंटीपीड होता है वो किस क्लास से संबंधित है। पहले आपको ये सोचना पड़ेगा कि ये पहले किस फाइलम में है। ठीक है, पहले आपको संघ के बारे में सोचना चाहिए, उसके बाद उसके क्लास के बारे में, फिर मेंबर के बारे में सोचना चाहिए। चार ऑप्शन दिए हुए हैं। फर्स्ट ऑप्शन है क्रस्टेशिया, सेकंड ऑप्शन है इंसेक्टा, थर्ड ऑप्शन है डिप्लोपोडा और फोर्थ ऑप्शन क्या है, काइलोपोडा। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सा ही क्वेश्चन है ये कि स्कोलोपेंड्रा जो है सेंटीपीड जिसे कहते हैं, जिसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, इसे कहते हैं सतपादा या फिर कन खजूरा भी कहा जाता है, इसका सामान्य नाम होता है। आपको बताना है कि चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही है। बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। स्कोलोपेंड्रा के बारे में मैं आपको किस क्लास में बताया था, आपको मैंने काइलोपोडा क्लास के बारे में बताया था। ठीक, काइलोपोडा में ही यहाँ पर एक सिंगल मेंबर के बारे में हमने स्टडी किया था, वो कौन सा था, वो स्कोलोपेंड्रा सतपादा था। जैसे मैं यहाँ पे जो बॉडी के अगर पार्ट्स की बात करते हैं तो यहाँ पे अगर बॉडी पार्ट्स की बात करें या फिर हम इसी को क्या कह सकते हैं, अगर हम इसके सेगमेंट्स की बात करें, ठीक है, यहाँ पे बॉडी पार्ट्स या सेगमेंट्स की बात करें, सेगमेंट कितने होते हैं, हंड्रेड होते हैं, ठीक है, और हंड्रेड तो होते हैं, लेकिन इसमें भी मैंने आपको बताया था कि जो फर्स्ट सेगमेंट होता है, अगर हम किसकी बात करें, जो फर्स्ट सेगमेंट होता है, फर्स्ट सेगमेंट जो होता है वो उस पर पाए जाने वाले ज्वाइंटेड अपेंडेजेस के बारे में आपको स्पेशल करेक्टर बताया था कि यहाँ पे जो ज्वाइंटेड अपेंडेजेस, संयुक्त उपांग जो यहाँ पे प्रथम खंड पे पाए जाते हैं वो किसमें मॉडिफाई हो जाते हैं, मैंने कहा ये जो है मॉडिफाई हो जाते हैं, मॉडिफिकेशन शो करते हैं किसके अंदर, मैंने कहा ये मॉडिफिकेशन शो करते हैं यहाँ पे पॉइजनियस क्लो होते हैं। क्या होते हैं, मैंने कहा यहाँ पे पॉइजनियस क्लो होते हैं, और पॉइजनियस क्लो मतलब जहरीले नाखून में क्या हो जाते हैं, चेंज हो जाते हैं। इनके हंड्रेड सेगमेंट होते हैं, लेकिन जो प्रथम प्रकार का जो खंड होता है, फर्स्ट सेगमेंट होता है, उस पर पाए जाने वाले संयुक्त उपांग जो है वो रूपांतरित हो जाते हैं किसमें, मैंने कहा जहरीले नाखून में, ठीक है। और इस तरह के कैरेक्टर जो है हमें स्कोलोपेंड्रा सेंटीपीड में देखने को मिलता है, और ये किस क्लास का मेंबर होता है, काइलोपोडा का होता है, ठीक है।
Next question, question number 16 discuss करते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 क्या है कि which of the following animal is called living fossil. ठीक है, आपसे पूछ रहा है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपसे पूछ रहा है कि यहाँ पे लिविंग फॉसिल जो है, मतलब यहाँ पे जीवित जीवाश्म की बात करें तो आखिर वो पर्टिकुलर कौन सा स्पीसीज आपको इन चारों ऑप्शन में दिख रहा है जिसे जीवित जीवाश्म कहते हैं। ठीक है, चार ऑप्शन है आपके पास, कौन से हैं? मैंने कहा चार ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है ल्यूमिलस, ठीक है, सेकंड ऑप्शन है स्पाइडर, थर्ड ऑप्शन क्या है यहाँ पे, यहाँ है यूपेरेगस, यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन दिया हुआ है स्कॉर्पियन। ठीक है, चारों ऑप्शन से बताना है कि आखिर वो कौन सा पर्टिकुलर मेंबर है, वो कौन सा सदस्य है चार ऑप्शन में जिसे क्या कहते हैं, जिसे कहते हैं जीवित जीवाश्म। ठीक है, लिविंग फॉसिल किसे कहा जाता है। देखिए यहाँ पे आपको सीधे ही स्ट्रेट फॉरवर्ड आंसर पिक करना है। मैंने आपको ल्यूमिलस के बारे में बताया हुआ है। ल्यूमिलस जो है इसे ही क्या कहते हैं, इसे ही हम किंग क्रैब कहते हैं। मैंने जब आपको ऑर्थ्रोपोडा फाइलम पढ़ाया था, वहाँ पे ऑर्थ्रोपोडा फाइलम में हमने डिस्कस किया था एक क्लास के बारे में। ठीक है, पहले हम ये देखते हैं। देखिए लिविंग फॉसिबल मतलब इसे क्या कहते हैं, इसे हिंदी में कहते हैं जीवित जीवाश्म। क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं जीवित जीवाश्म कहा जाता है। ठीक है, और ये जो लिविंग फॉसिल हैं इसके बारे में मैंने आपको ऑर्थ्रोपोडा क्लास में बताया, ऑर्थ्रोपोडा फाइलम में बताया था। और ऑर्थ्रोपोडा फाइलम जो है इसमें कौन से क्लास के बारे में हमने डिस्कस किया था, एक क्लास है होता है जिसे क्या कहते हैं मीरोस्टोमेटा। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है मीरोस्टोमेटा क्लास। ठीक है, और इस मीरोस्टोमेटा क्लास में ही क्या आते हैं, मैंने कहा इसी मीरोस्टोमेटा क्लास में जो है ल्यूमिलस आते हैं, और इसी को क्या कहते हैं, इसी को कहा जाता है किंग क्रैब। क्या कहते हैं इसे, किंग क्रैब कहते हैं। और इसे जो है क्या कहते हैं, लिविंग फॉसिल कंसीडर किया जाता है। लेकिन लिविंग फॉसिल इस ल्यूमिलस के बारे में मैंने एक और पॉइंट आपको बताया था कि यहाँ पे अगर रेस्पिरेशन की बात करें तो क्या होता है रेस्पिरेशन के लिए, इसमें रेस्पिरेशन के लिए बुक गिल्स होते हैं। क्या होते हैं, बुक गिल्स होते हैं। ठीक है, चलो हमने ये क्वेश्चन नंबर 16 डिस्कस किया। सीधे लीड करते हैं क्वेश्चन नंबर 17 के तरफ। क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 16 तक हमने डिस्कस कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 17, example of living fossil in the arthropod. ठीक है, यहाँ पूछ रहा है कि आर्थ्रोपोड जो होते हैं उसमें एग्जाम्पल, मतलब यहाँ पे पूछ रहा है कि आखिर आर्थ्रोपोड का कौन सा ऐसा मेंबर है। अगेन लिविंग फॉसिल पे ही क्वेश्चन आ रहा है, लेकिन ऑप्शन क्या है, ऑप्शन चार ऑप्शन दिए हुए हैं, साइमेक्स, ठीक है, सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे ट्राइथ्रस, ठीक है, और यहाँ पे थर्ड ऑप्शन है पेरीपेटस, और फोर्थ ऑप्शन क्या है यहाँ पे यूपेरेगस। ठीक है, यहाँ पे चारों ऑप्शन में से बिल्कुल मैं उम्मीद करता हूँ आपने अपने आंसर जो है लेफ्ट कर दिए होंगे कमेंट बॉक्स में। सीधा सा इसका भी आंसर है, आर्थ्रोपोडा में ही मैंने आपको पेरीपेटस के बारे में बताया था, और पेरीपेटस को हमने किस क्लास में किया था स्टडी, मैंने आपको बताया था ओनिकोफोरा। किसके बारे में, मैंने आपको ओनिकोफोरा के बारे में बताया था। ओनिकोफोरा जो है एक क्लास होता है, किसका, मैंने कहा ये ऑर्थ्रोपोडा फाइलम का ही क्लास होता है और इसे क्या कहते हैं, पेरीपेटस कहते हैं। लेकिन यहाँ पर एक और पॉइंट मैंने आपको पेरीपेटस के बारे में बताया था कि ये क्या होता है। मैंने कहा ये संयोजक कड़ी होते हैं। क्या होते हैं ये? कनेक्टिव लिंक होते हैं। क्या होते हैं ये? कनेक्टिव लिंक होते हैं। कनेक्टिव लिंक तो होते हैं, लेकिन किस किस के बीच में होते हैं? ये कनेक्टिव लिंक होते हैं एनेलिडा, ठीक है। एनेलिडा के साथ साथ हम यहाँ पे बढ़ते हैं ऑर्थ्रोपोडा। तो एनेलिडा और ऑर्थ्रोपोडा के बीच में क्या होते हैं? कनेक्टिव लिंक होते हैं, संयोजक कड़ी होते हैं। कौन? पेरीपेटस, जो कि किस क्लास का मेंबर है? ओनिकोफोरा क्लास का मेंबर है। और किस फाइलम में होते हैं? मैंने कहा ऑर्थ्रोपोडा फाइलम में होते हैं और जीवित जीवाश्म भी इसे हम कह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 18 क्या है, पूछ रहा है कि excretion in the Arthropoda take place by, मतलब यहाँ पे ऑर्थ्रोपोडा जो संघ होते हैं उसमें जो उत्सर्जन है, एक्सक्रीशन किस पर्टिकुलर संरचना के माध्यम से होता है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं आपके पास। फर्स्ट ऑप्शन है मेलपिगियन ट्यूब्यूल, सेकंड ऑप्शन है ग्रीन ग्लैंड, थर्ड ऑप्शन है कॉक्सल ग्लैंड और फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ द एबो। इन चारों ही उत्सर्जी संरचना को आपको देखना है और जल्द से जल्द मुझे बताना है कि कौन सा जो है आंसर आपको जो है मोस्ट अप्रोप्रिएट लग रहा है, ठीक है। यहाँ पे मैं वन मोर टाइम पढ़ने वाला हूँ कि ये जो आपसे पूछ रहा है कि उत्सर्जन के लिए आर्थ्रोपोडा में आखिर कौन सी संरचना पाई जाती है। जल्द से जल्द आप सीधे आंसर करें। यहाँ पे देखिए डिस्कशन करते हैं, सीधे अपन बात करते हैं आर्थ्रोपोडा फाइलम में पाए जाने वाले एक्सक्रीशन के लिए जो स्ट्रक्चर्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। मैंने आपको मेलपिगियन ट्यूब्यूल के बारे में बताया हुआ है, ग्रीन ग्लैंड के बारे में भी बताया हुआ है और कॉक्सल ग्लैंड के बारे में बताया हुआ है। ये तीनों ही प्रकार की संरचनाएं किसमें प्रेजेंट होते हैं? मैंने कहा ये प्रेजेंट होते हैं किसमें? एक्सक्रीशन के लिए ऑर्थ्रोपोडा में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे ग्रीन ग्लैंड की बात करें, इसे, इसे ही क्या कहते हैं, इसे इसी ही मतलब ये जो आ, हरे प्रकार के जो ग्रंथि होते हैं, ग्रीन ग्लैंड होते हैं, इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है एंटेनरी ग्लैंड। क्या कहते हैं इसे? इसे एंटेनरी ग्लैंड भी कहा जाता है। और ये जो एंटेनरी ग्लैंड होते हैं, ग्रीन ग्लैंड होते हैं, ये भी क्या होते हैं, उत्सर्जित संरचना है और इसके साथ साथ मेलपिगियन ट्यूब्यूल भी होते हैं और कॉक्सल ग्लैंड भी होते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन तो यहाँ पे ऑल ऑफ the above है, लेकिन अब यहाँ पे हमें डिस्कस ये करना है कि अगर मेलपिगियन ट्यूब्यूल की बात करें तो हम ये कहते हैं कि जो भी ऑर्थ्रोपोडा के मेंबर कहाँ पाए जाते हैं, स्थल पे पाए जाते हैं, टेरेस्ट्रियल होते हैं। कैसे होते हैं? मैंने कहा ये अगर टेरेस्ट्रियल होते हैं, ठीक है, स्थलीय प्रकार के होते हैं, लैंड पे मिलते हैं, तो उसमें जो यहाँ पे उत्सर्जन के लिए पाए जाने वाली संरचना की बात करते हैं वो क्या होता है, मेलपिगियन ट्यूब्यूल, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ पे एंटीनरी ग्लैंड, जिसे ही क्या कहते हैं, ग्रीन ग्लैंड कहते हैं, ये किसमें होता है, जो भी आर्थ्रोपोड जो एक्वेटिक टाइप के होते हैं और कहाँ रहते हैं, मैंने कहा ये अगर वाटर में रहते हैं तो उसमें क्या पाया जाएगा, मैंने कहा उसमें जो है ग्रीन ग्लैंड पाया जाता है, ठीक है। हमने यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 18 को डिस्कस कर लिया, सीधे लीड करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर 19 है मिलीपीड बिलोंग टू क्या है? मिलीपीड जो एक मेंबर होता है, चार ऑप्शन दिया हुआ है, चारों जो है आपको पूछ रहा है, क्लास की नेम गिवन है, ठीक है। आपको बताना है कि किस क्लास का मेंबर है ये मिलीपीड, ठीक है। देखिए चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चार ऑप्शन कौन कौन से हैं? डिप्लोपोडा, सेकंड ऑप्शन है क्रस्टेशिया, थर्ड ऑप्शन है इंसेक्टा और फोर्थ ऑप्शन क्या है? एरेक्निडा, ठीक है। ये है बेसिकली डिप्लोपोडा, इंसेक्टा, क्रस्टेशिया और एरेक्निडा, इन चारों क्लास में बताने हैं या चारों ऑप्शन में आपको बताने हैं कि मिलीपीड जो है वो किससे बिलोंग करता है। देखिए मैंने मिलीपीड के बारे में ऑर्थ्रोपोडा फाइलम में बताया था। जब हमने किसके बारे में कौन से क्लास को डिस्कस किया था, मैंने कहा जब हमने यहाँ पे डिप्लोपोडा को डिस्कस किया था तो वहां पर ही क्या पढ़ते हैं, यहाँ पे मिलीपीड पढ़ते हैं। मिलीपीड जो है इसी को क्या कहते हैं, इसी को हमने जूलस कहा था, ठीक है। और इसके पर्टिकुलर हमने बॉडी पार्ट की भी बात की थी कि बॉडी पार्ट में यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर बेसिकली हेड भी प्रेजेंट होता है। क्या होता है? हेड भी प्रेजेंट होता है, यहाँ पे थॉरेक्स भी प्रेजेंट होता है और थॉरेक्स के साथ साथ यहाँ क्या प्रेजेंट होता है, मैंने कहा यहाँ पे एब्डोमेन भी क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। यहाँ पे चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही हुआ फिर, मैंने कहा इस क्वेश्चन नंबर 19 का मिलीपीड जिसे जूलस भी कहते हैं, ये जो है बेसिकली इसके लिए सही आंसर कौन सा हुआ, ये बिलोंग करते हैं, संबंधित होते हैं डिप्लोपोडा क्लास से, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20 हम डिस्कस करने वाले हैं कि respiratory organs of the arthropod, Arthropoda जो फाइलम है उसमें हम अगर किसकी बात करें, श्वसन के लिए आवश्यक अंग या फिर संरचनाओं की बात करते हैं तो कौन से होते हैं। चार ऑप्शन दिए हुए हैं आपके पास। फर्स्ट ऑप्शन है गिल्स, सेकंड ऑप्शन है बुक गिल्स, थर्ड ऑप्शन है book lung and tracheal system और फोर्थ ऑप्शन क्या है, ऑल ऑफ the above, ठीक है। यहाँ पे चारों ऑप्शन दिए हुए हैं, आप जल्द से जल्द मुझे पहचाने कि आखिर बेसिकली ये जो है इस क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, कौन सा आंसर आपको लगता है सही है कि मतलब आर्थ्रोपोडा फाइलम में पाए जाने वाले श्वसन के लिए जो अंग होते हैं वो कौन से होते हैं, ठीक है। देखिए चारों ऑप्शन दिए हुए हैं तो चारों ऑप्शन में से अगर बात करें वन बाय वन, गिल्स मतलब क्लोम, क्लोम भी होते हैं, बुक गिल्स, बुक गिल्स भी होते हैं, साथ साथ यहाँ पे बुक लंग्स और ट्रेकियल सिस्टम भी तो होते हैं आर्थ्रोपोडा में पाए जाने वाले श्वसन अंग के रूप में, ठीक है। मतलब ये तीनों ऑप्शन ही ठीक है। तो हमारा जो आंसर क्या हो गया, मैंने कहा ये जो फोर्थ आंसर है बेसिकली क्या है, ये है ऑल ऑफ दीज. मैंने कहा उपरोक्त सभी जो हैं ये हो गया, क्योंकि हम ये जानते हैं गिल्स भी प्रेजेंट होते हैं, बुक लंग भी प्रेजेंट होता है, ट्रेकियल सिस्टम भी होते हैं, बुक गिल्स भी प्रेजेंट होते हैं। मैंने आपको ये कहा था कि स्पेशली हम किसकी बात करें, स्पेशली अगर हम बुक लंग और ट्रेकियल सिस्टम की बात करते हैं तो ये किस प्रकार के आर्थ्रोपोडा में पाया जाता है, मैंने कहा ये स्थलीय प्रकार के आर्थ्रोपोडा में पाए जाने वाले क्या होते हैं, श्वसनीय संरचना होते हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पे बुक गिल्स की बात करें जो मैंने किंग क्रैब में कहा था, या फिर ये जो गिल्स होते हैं बेसिकली ये एक्वेटिक मतलब जो वाटर में रहते हैं, जलीय प्रकार के जो आर्थ्रोपोड होते हैं उसमें पाए जाने वाले जो श्वसनीय संरचना है उसे क्या कहते हैं, गिल्स कहते हैं। लेकिन हमसे तो पूछ रहा है रेस्पिरेटरी ऑर्गन, तो यहाँ पे तो सभी ऑप्शन क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या हो गया, मैंने कहा यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन हो गया ऑल ऑफ दी एबो, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैंने आपको प्रीवियस जितने भी फाइलम नॉन कॉर्डेट के मैंने आपको पढ़ाए उस पर आधारित मैंने 20 क्वेश्चन जो है, 20 20 इंपोर्टेंट क्वेश्चन जो है डिस्कस किए, ठीक है। हमने सभी कंटेंट के साथ साथ नॉन कॉर्डेटा को फिनिश कर लिया और अभी जो हमारा अभी जो थ्योरी का पार्ट हमने लिया था वो क्या था, वो था यहाँ पे सुपर क्लास स्पीसीज के बारे में। मैंने आपको अस्थिमीन, उपास्थिमीन, प्लेकोडर्माई इन सभी के कुछ एक करेक्टर्स बताए थे और अब जो है इन द नेक्स्ट लेक्चर यहाँ पे इन दोनों ही तरह के मछलियों के फिशेज के एग्जाम्पल हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय राजधानी।